हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है संकल्प भारत के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। इस parivartan series में आज का जो हमारा चैप्टर है, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे PLANT GROWTH AND DEVELOPMENT। तो बिना समय को वेस्ट किए हुए इस सेशन को शुरुआत कर देते हैं, इस चैप्टर को शुरुआत कर देते हैं। यहां पे एक चीज और समझ लीजिए कि इस पर्टिकुलर चैप्टर से इस बार करीब करीब तीन क्वेश्चन, मिनिमम मिनिमम तीन क्वेश्चन आने की ज्यादा से ज्यादा संभावना है। तो बहुत ही ढंग से, बहुत ही अच्छे तरीके से इस चैप्टर को अभी हम कंठस्थ करने वाले हैं। चलिए शुरुआत कर देते हैं चैप्टर की। और यहां पे जैसा कि चैप्टर का नाम ही मेंशन किया जा रहा है, PLANT GROWTH AND DEVELOPMENT। तो पहले हम इस ग्रोथ वर्ड को समझ लेते हैं, राइट। प्लांट में जो ग्रोथ होती है इसके बारे में हमको थोड़ी सी बेसिक जानकारी जानना जरूरी है। तो अगर मैं ग्रोथ की बात करूं, राइट, तो what you, how can you explain the word growth? आप इस ग्रोथ को कैसे एक्सप्लेन करेंगे? Think about it. Okay, so first of all यहां पे एक चीज देखिए कि जो ग्रोथ है ना, ग्रोथ क्या है भाई? Growth, growth is irreversible change, irreversible change. समझो इस चीज को कि जब भी आप ग्रोथ मेंशन कर रहे हो तो आप क्या बोलोगे, ग्रोथ एक इरिवर्सिबल चेंज है। जैसे स्टोमेटा होता है, स्टोमेटा, अ, टर्जिड हो जाते हैं, फ्लैसिड हो जाते हैं, टर्जिड हो जाते हैं, फ्लैसिड हो जाते हैं। क्या वो ग्रोथ है? नहीं। चेंज इन शेप हो रहा है, यस। क्या वो ग्रोथ है? मगर नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि वो एक रिवर्सिबल चेंज हो रहा है, जबकि ग्रोथ क्या है, एक इरिवर्सिबल चेंज है। बहुत छोटी सी बात मैंने बताई, right. Growth is irreversible change. किसमें irreversible change? In size, number and organ. In size, number and organ, right. किसी भी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर के ऑर्गन के साइज में, ऑर्गन के साइज में, ऑर्गन के नंबर में, राइट, या फिर उसके पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में जो भी चेंज हो रहा है, और वो चेंज कैसा होना चाहिए, वो चेंज इरिवर्सिबल होना चाहिए। तो आप उसे क्या मेंशन करेंगे बेटा, आप उसे क्या मेंशन करेंगे, आप उसे ग्रोथ मेंशन करेंगे। आप इसके जरा फीचर भी समझ लो, मैं की पॉइंट में वन वर्ड्स में इसके कुछ फीचर समझा देता हूं जो कि आपको जानना जरूरी है। कि यहां पे आप देखिए मैंने मेंशन किया ये इरिवर्सिबल चेंज है, ये परमानेंट चेंज है। तो ये कैसा चेंज है भाई, ये परमानेंट चेंज है, राइट। ये एक एनर्जी डिपेंडेंट चेंज है। यहां पे आप क्या देखोगे, एनर्जी इन्वॉल्व होगी इस प्रोसेस में, एनर्जी डिपेंडेंट, राइट। यहां पे एनर्जी खर्च होगी जो कि in the form of ATP utilise होती है, आप ऐसे कह सकते हैं, राइट। आप यहां पे देखेंगे कि मेटाबॉलिज्म इन्वॉल्व होगी, इट इन्वॉल्व मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म। जब भी आप मेंशन करोगे कि ग्रोथ हो रही है तो आप वहां पे मेंशन करोगे कि मेटाबॉलिज्म इन्वॉल्व है। मेटाबॉलिज्म में आपको दोनों इवेंट देखने को मिलेंगे, एनाबॉलिक इवेंट देखने को मिलेंगे, एनाबॉलिक और यहां पे आपको कैटाबॉलिक, दोनों ही आपको इवेंट देखने को मिल रहे होंगे, एनाबॉलिक भी कैटाबॉलिक भी। मगर जब आप ग्रोथ की बात करते हो कि ग्रोथ जब हो रही है तो मेटाबॉलिक ज्यादा होगा या एनाबॉलिक ज्यादा होगा, तो इस रेस्पेक्ट में जब आप बात करेंगे तो आप क्या देखेंगे कि एनाबॉलिक जो है, एनाबॉलिक जो इवेंट है वो ज्यादा होंगे और कैटाबॉलिक कम होंगे। तभी आप क्या देख रहे हो, इस समय ग्रोथ ऑब्जर्व होगी। जब ग्रोथ हो रही होगी तो उस समय एनाबॉलिक जो इवेंट है वो ज्यादा हो रहे होंगे, राइट। Is it clear? इतना समझ में आ रहा है? तो आप क्या मेंशन कर रहे हो भाई, ग्रोथ एक रिवर्सिबल चेंज है, ये एक परमानेंट चेंज है, ये एक एनर्जी डिपेंडेंट प्रोसेस है। यहां पे मेटाबॉलिज्म इन्वॉल्व होगी, जहां पे कैटाबॉलिज्म एनाबॉलिक दोनों के दोनों इवेंट हो रहे होंगे और जिसमें एनाबॉलिक इवेंट ज्यादा परफॉर्म हो रहे होंगे। फॉर एग्जाम्पल आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि जब एक सीड होता है, राइट, एक सीड है, आप सीड में से क्या देखते हो, सीडलिंग निकलती है, उसमें से रेडिकल प्यूम्यूल निकलता है और वो एक फिर एक समय के बाद किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एक प्लांटलेट्स में कन्वर्ट हो जाता है, एक पौधे में कन्वर्ट हो जाता है, राइट, वो एक पौधे में कन्वर्ट हो जाता है। पौधे से वो एक मैच्योर प्लांट में कन्वर्ट होता है। अगर मान लीजिए कोई डाइकॉट प्लांट, कोई बड़ा प्लांट है, तो वो आप इस तरीके से देखोगे कि काफी बड़े प्लांट में कन्वर्ट हो जाएगा, इस तरीके से एक बड़े बड़े प्लांट में कन्वर्ट हो जाएगा, मैच्योर प्लांट में कन्वर्ट होगा। अगर ये फ्लावरिंग प्लांट है तो इस पर फ्लावर भी होंगे, राइट। और फिर इसी पर्टिकुलर प्लांट पे, इसी फ्लावर पे फिर से क्या लगेंगे, सीड लगेंगे, इसी पे क्या लगेंगे, सीड लगेंगे। तो ये हमने एक जर्नी भी देखी, ये हमने क्या देखी, एक ग्रोथ की जर्नी देखी हमने प्लांट के रेस्पेक्ट में, हमने एक उसकी जर्नी देखी कि प्लांट अपनी थ्रू आउट लाइफ किस तरीके से चेंजेस को शो करता है। कहीं ना कहीं इन्हीं को आप ग्रोथ के रेस्पेक्ट में भी समझ सकते हो। इसमें जो भी चेंज हो रहा है, जितने भी चेंज हो रहे हैं, these all changes are irreversible. ऐसा नहीं आप सीड से जब सीडलिंग बन गई तो उसको बैक ले जा सकते हो, नहीं। These all changes are irreversible in nature. These all changes are permanent. These all changes are energy dependent. In all these event, anabolic event क्या होगा, वो ज्यादा होगा, इसीलिए उसका ग्रोथ हो रहा होगा। Is it clear? Good. आगे आप मेंशन कर सकते हो कि प्लांट की जो ग्रोथ है, प्लांट ग्रोथ जो है वो आप क्या देखोगे, यूनिफॉर्म नहीं होगी, राइट। प्लांट ग्रोथ क्या होगी, यूनिफॉर्म नहीं होगी। आप इस तरीके से भी बोल सकते हो कि प्लांट ग्रोथ, समझो बात को, क्या मीनिंग कह रहा हूं मैं, क्या मतलब क्या है इसका, plant growth is not, plant growth जो है, plant growth is not uniform.
ये यूनिफॉर्म नहीं है। यूनिफॉर्म का मतलब जैसे अगर आप एक इंसान को देखो, इंसान के किसी बच्चे को देखो, तो आप ऐसा देखोगे कि ऐसा नहीं है उसका हाथ एक ज्यादा बड़ा हो रहा हो, एक हाथ कम बड़ा हो रहा होगा, सर बहुत बड़ा हो जाएगा, पैर छोटा रह जाएगा, नहीं, उसकी पूरी की पूरी बॉडी ओवरऑल ग्रोथ करेगी, राइट। ओवरऑल हर ऑर्गन में आप क्या देखोगे, ग्रोथ होगी, राइट। बट यहां पे आप क्या देखोगे, ओवरऑल ग्रोथ नहीं होती है, राइट। वो कैसी होती है, अकर एट फिक्स पोजिशन, मतलब आप उसको यूनिफॉर्म नहीं बोलो, यही बेटर वर्ड है, राइट। जैसे आप क्या देखते हो कि ह्यूमन में क्या देखते हो, जब छोटा बच्चा होता है तो वो हाइट में ज्यादा बढ़ता है, राइट। पहले हाइट में इंक्रीजमेंट होता है, जब बड़ा बच्चा मेच्योर बच्चा हो जाता है तो फिर यहां से पेट से बढ़ना शुरू हो जाता है, राइट। तो आप क्या देखोगे, उसमें एक प्रॉपर यूनिफॉर्म ग्रोथ देखने को मिल रही है। बट आप प्लांट के केस में ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि उसका लेफ्ट साइड का ही मतलब जितना ब्रांच बढ़ रहा है उतना ही राइट का बढ़ेगा, नहीं, वो यूनिफॉर्म नहीं होगा, राइट। तो आप इस पॉइंट को भी समझ लीजिए कि प्लांट में जो ग्रोथ है बेटा वो यूनिफॉर्म नहीं है। आप बोलते हो plant growth is open, plant growth is open, और ये है कैसी, ओपन है। ओपन का मतलब यहां पे मीनिंग समझो कि नई सेल यहां पे ऐड होती रहती है, new cell add continuously, right. Continuously नई सेल यहां पे ऐड होती रहती है, राइट, नई सेल बराबर ऐड होती रहती है। Is it clear? और ये जो प्लांट की ग्रोथ है वो इनडिटर्मिनेट है, प्लांट ग्रोथ इज इनडिटर्मिनेट, मतलब throughout life, throughout life, पूरे लाइफ, जिंदगी भर ये ग्रोथ होती रहती है। ऐसा नहीं है कि ह्यूमंस की तरह वो एक हाइट को अटेन करने के बाद उनकी ग्रोथ रुक जाती है, नहीं, इनकी आप क्या देखोगे थ्रू आउट लाइफ बढ़ती रहती है। बट यहाँ पे कुछ एक्सेप्शन भी है, right, but some part show exception, मतलब कुछ पार्ट ऐसे भी हैं, some part show, some part show determinate. तो अब आपके सब मन में सवाल भी आ रहा होगा कि ऐसा कौन सा पार्ट है जहां पे डिटर्मिनेट ग्रोथ होती है, तो वो बेटा वो पार्ट है लीफ। उस पार्ट को हम बोलते हैं लीफ। लीफ ऐसा नहीं कि जिंदगी भर बढ़ती रहती है, उसका एक साइज होता है, वो अटेन करने के बाद वहां पे ग्रोथ रुक जाएगी। तो प्लांट हम ओवरऑल बोले तो इनडिटर्मिनेट है, बट उसके कुछ पार्ट में आप क्या देखोगे कि जो ग्रोथ है वो डिटर्मिनेट कंडीशन ही शो करेगी। क्लियर है इतना? बहुत बढ़िया। तो इतना पार्ट अपन ने क्या ग्रोथ के ऊपर डिस्कशन किया। बढ़ते हैं आगे की तरफ। आगे देखिए, आगे हम बात करेंगे कि growth occur with the help of meristem. अगला क्या बात करेंगे कि ग्रोथ एक्चुअली जो प्लांट में होती है तो वो किस वजह से होती है, वो बेटा होती है एक्चुअली मेरिस्टेम की वजह से। किसकी वजह से होती है? मेरिस्टेम। मेरिस्टेम में अभी आप देखोगे एक प्राइमरी मेरिस्टेम होती है, एक सेकेंडरी मेरिस्टेम होती है। चलिए समझते हैं। एक बात समझो कि जो मेरिस्टेम है ये मेरिस्टेम क्या होगी बेटा, दो टाइप की होगी, राइट। इवन ग्रोथ को ही, ग्रोथ के रेस्पेक्ट में ही आप ग्रोथ को बोल सकते हो मेरिस्टेम, क्योंकि दो टाइप की होती है, प्राइमरी और एक होगी सेकेंडरी, राइट। प्राइमरी मेरिस्टेम क्या होती है, वो मेरिस्टेम जो शुरुआत से प्रेजेंट रहेंगी, फ्रॉम द बर्थ प्रेजेंट होती है, प्रेजेंट फ्रॉम स्टार्ट। अभी मैं समझाता हूं इसका मीनिंग क्या है। वो मेरिस्टेम जो स्टार्ट से, बर्थ के टाइम से ही प्रेजेंट रहती है, तो उसको हम क्या बोल रहे हैं, प्राइमरी मेरिस्टेम। सेकेंडरी मेरिस्टेम क्या है फिर, वो मेरिस्टेम जो डिराइव होती है फ्रॉम परमानेंट, कब, जब when permanent cell become dividing cell, right. ये किससे डिराइव होती है, derive from permanent cell when they become dividing. जब वो डिवाइडिंग हो जाती है, जब वो डिवाइडिंग नेचर की हो जाएगी, तब आप क्या देखोगे, उनसे जो बनने वाली जो सेल होंगी वो क्या होंगी, सेकेंडरी मेरिस्टेम होगी। प्राइमरी मेरिस्टेम से होने वाली ग्रोथ को हम प्राइमरी ग्रोथ बोलते हैं, सेकेंडरी मेरिस्टेम से होने वाली ग्रोथ को अपन सेकेंडरी ग्रोथ बोलते हैं। इतना समझ में आ रहा है, राइट। अब आप देखो जो मेरिस्टेम है on the basis of location भी अलग-अलग टाइप की होती है। मेरिस्टेम ही लोकेशन के बेसिस पे मैंने मेंशन किया है, लोकेशन के बेसिस पे आप क्या बोलोगे, तीन टाइप की है, right. Meristem on the basis of location कैसी हो सकती है, एपिकल, राइट। ये कैसी हो सकती है, apical, intercalary, right. Apical meristem, intercalary meristem और लास्टली लेटरल, लेटरल मेरिस्टेम। अब एक बात समझ लीजिए कि इनका मीनिंग क्या है। जब आप इसको इस तरीके से एक स्ट्रक्चर में देखेंगे, राइट, यहां पे आपको प्राइमरी और सेकेंडरी के रेस्पेक्ट में भी चीजें समझ में आ जाएंगी। देखो आपको जब भी मेरिस्टेम की बात की जाएगी, अगर वो शूट में प्रेजेंट है, है ना, तो क्या कहलाएगा, शूट, और वो एपिकल वाले साइड में, यहां पे आपको क्या मिलेगा, शूट एपिकल मेरिस्टेम। रूट के एपिकल वाले पार्ट पे क्या मिलेगा, रूट एपिकल मेरिस्टेम। यहां पे क्या मिलेगा, root apical meristem, right. Okay, अब इस बात को और समझिए थोड़ा सा ध्यान से कि जो एपिकल पार्ट होगा, राइट, एपिकल पार्ट पे जो मेरिस्टेम होगी वो क्या होगी, एपिकल मेरिस्टेम। ये क्या है, एपिकल। इंटरकैलरी आपको कहां मिलेगी, जो नोड्स होती है, नोड्स के बीच वाले पार्ट में, इंटरनोड वाले पार्ट में आपको इंटरकैलरी मिलेगी, राइट। लेटरल कहां पे मिलेगी, ये जो वेस्कुलर कैम्बियम जो बनती है यहां पे आपको लेटरल वाली मिलेगी। तो तीन जो लोकेशन है, लोकेशन के बेसिस पे आप क्या बोल रहे हो, मेरिस्टेम तीन टाइप की है। एपिकल जो आपकी शूट एपिकल और शूट, ऐसे बोल सकते हो कि ये एपिकल वाली कहां पे मिलेगी, रूट टिप, रूट, या ऐसे लिखो शूट and root tip. ये आपको कहां पे मिलेगी? रूट और शूट की टिप पे, कॉर्नर पे, एंड पे आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। और ये पार्ट किसका होता है? ये प्राइमरी ग्रोथ का ही पार्ट है। ये अगर आपसे बोला जाए ये प्राइमरी ग्रोथ होगी या सेकेंडरी होगी, तो आप बोलोगे कि ये प्राइमरी ग्रोथ ही है। क्लियर है? नेक्स्ट देखो, आपसे जब इंटरकैलरी बोला जाए, इंटरकैलरी कहां प्रेजेंट होगी? ये आपको क्या करती है, ये आपको ऐसे बोल सकते हो कि ये इंटरनोड वाला जो पार्ट होता है ना, इंटरनोड, उसकी हाइट को बढ़ाने में इन्वॉल्व होती है। ये क्या करती है? इंक्रीज करती है इंटरनोड को हाइट, और उसकी हाइट को ही बढ़ाने में मदद करती है। और आप लोकेशन भी इसकी इंटरनोड मेंशन कर सकते हो। तो देखो ये भी हाइट बढ़ाने में मदद करती है, और एपिकल वाली तो ऑब्वियस सी बात है वो भी हाइट को बढ़ाने में मदद करेगी। तो ये दोनों के दोनों ही कैसी होती है? प्राइमरी ग्रोथ ही होती है एक तरीके से। और ये वो मेरिस्टेम है जो बर्थ के टाइम से प्रेजेंट होती है। मतलब बर्थ का टाइम का मतलब जब ये सीड बना था, इस समय जो रेडिकल निकला, पिम्यूल निकला, तो रेडिकल के इसके टिप पे जो प्रेजेंट थी, इसके जो टिप पे प्रेजेंट थी, ये कौन सी है? प्राइमरी ही है। इस समय जो मेरिस्टेम है वो, वो क्या है? प्राइमरी मेरिस्टेम है। मगर जब ये प्लांट थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, जब ये थोड़ा सा बड़ा होगा तो आप क्या देखोगे, उस समय यहां पे जो परमानेंट सेल होंगी जो डिवाइड हो चुकी है, मतलब जो साइड में अब ये ग्रोथ बढ़ाती है इसकी, ये जो सेल, ये जो क्या होती है, परमानेंट सेल होती है। परमानेंट सेल क्या करती है? परमानेंट सेल क्या करती है? वो डिवाइड नहीं करती है, राइट। परमानेंट सेल क्या करती है? ये डिवाइड नहीं करती, बट कुछ केसेस में ये फिर से दोबारा से डिवीजन स्टार्ट करती है। ये क्या करती है? फिर से परमानेंट सेल फिर से डिवीजन स्टार्ट करती है, और ये डिवाइडिंग नेचर की हो जाती है। डिवाइड करने के बाद फिर से डिवाइडिंग नेचर की हो जाती है, और इस समय जब ये बनाएंगी तो ये सेकेंडरी मेरिस्टेम को गिव राइज करती है। देखो हम बोलते क्या है कि जो परमानेंट सेल है वो डिवाइड नहीं करेगी, मगर इन सर्टेन केसेस जब परमानेंट सेल ही डिवाइडिंग बन जाए तो डिवाइडिंग सेल को मेरिस्टेम बोलते हैं। इस समय जो मेरिस्टेम क्रिएट हुई, अब ये कहलाएगी सेकेंडरी मेरिस्टेम। अब ये कौन सी कहलाएगी? सेकेंडरी मेरिस्टेम। समझ में आया? देखो प्राइमरी मेरिस्टेम और ये सेकेंडरी मेरिस्टेम। सेकेंडरी मेरिस्टेम कम बन रही है, क्या वो यहां पे पहले से थी? नहीं थी। जो परमानेंट सेल थी वही जब डिवाइडिंग नेचर में बदल गई, डिवाइडिंग नेचर की में बदली तो उनको मेरिस्टेम बोलना पड़ेगा, मगर अब जो हम मेरिस्टेम बोलेंगे वो क्या बोलेंगे? सेकेंडरी मेरिस्टेम बोलेंगे। बोलो बच्चा समझ में आया क्या? और इसका मेन काम क्या होता है? Increase girth of plant, plant की मोटाई बढ़ाने में, राइट, उसका जो स्टेम वाला पार्ट है उसकी मोटाई बढ़ाने में इसका मेन यूज आता है। आया समझ में? और इससे जो इन्वॉल्व ग्रोथ होगी उसको हम क्या बोलेंगे? सेकेंडरी ग्रोथ। इससे जो ग्रोथ क्रिएट होगी उसी को तो हम क्या बोलेंगे? सेकेंडरी ग्रोथ बोलेंगे। इतना समझ में आ गया क्या?
इतना समझ में आया? तो ये हमने बात की growth with the help of meristem. किस किस को ये चीज समझ में आ गई? आप यहाँ पे वेस्कुलर कैम्बियम और यहाँ पे जो सेकेंडरी ग्रोथ जो देखते हो वो किसका पार्ट है? वो लेटरल मेरिस्टेम का ही पार्ट है। क्लियर है? इतना क्लियर सभी को हुआ? जल्दी से बोलो, इतना पार्ट क्लियर है? अब हम आगे इसके बढ़ते हैं, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग जरूर बता देना कि सेशन में क्या चीज आपको बहुत ज्यादा पसंद आई या क्या चीज ऐसी थी जो हमको और बेटर वे में समझनी चाहिए, ठीक है। आप मेरे को अपने प्यारे प्यारे फीडबैक, आप अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स जरूर मेंशन करना, ठीक है। अगले पार्ट पे बढ़ते हैं और समझते हैं हम प्लांट ग्रोथ इज मेजरेबल, कि प्लांट की जो ग्रोथ है आप उसको मेजर कर सकते हो, ठीक है। प्लांट ग्रोथ कैसी है बेटा? प्लांट ग्रोथ मेजरेबल है। अब सवाल आता है कि आप कैसे इसको मेजर करोगे, how you are going to measure plant growth. देखो एक्चुअली में प्लांट की ग्रोथ में जब भी हम बात करते हैं, जैसे मान लो ये सेल है, तो जब भी प्लांट की ग्रोथ हो रही है ऑब्वियस सी वाले सेल्स का साइज बढ़ रहा होगा, सेल का साइज बढ़ रहा होगा या सेल का नंबर बढ़ रहा होगा। और ओवरऑल अगर हम देखें तो हम क्या देखते हैं, इंक्रीज इन प्रोटोप्लाज्म हो रहा है, क्योंकि अगर प्लांट बड़ा होता जा रहा है तो प्रोटोप्लाज्म, आप अगर एक बेसिक लेवल पे आके देखेंगे तो जो ग्रोथ हो रही है, ग्रोथ में आप क्या देखोगे, प्रोटोप्लाज्म ही तो बढ़ रहा है। सेल लेवल पे ये सेल थी, अब सेल में जब ग्रोथ हुई तो उसमें क्या आपने देखा कि उसका प्रोटोप्लाज्म बढ़ गया, राइट। तो आप क्या कह सकते हो कि growth is actually occur when increase in protoplasm. जब प्रोटोप्लाज्म में इंक्रीजमेंट हो रहा है, जब प्रोटोप्लाज्म इंक्रीज हो रहा है तो आप उसको ही क्या बोल रहे हो, ग्रोथ बोल रहे हो। Increase in protoplasm is representing as growth. But क्या आप प्रोटोप्लाज्म के बढ़े हुए लेवल को एनालाइज कर सकते हो? क्या आपको पता चल सकता है कि कितना प्रोटोप्लाज्म पड़ा? बट आप यहां पे एक चीज समझो, but measuring protoplasm is very difficult. आप कितना, आप कितना प्रोटोप्लाज्म बढ़ा इस बात को अगर एनालाइज करने चले गए तो आप उसको क-, पता ही नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए हम क्या यूज करते हैं, वी यूज सर्टेन पैरामीटर। तो अपन क्या यूज कर रहे हैं बेटा, कुछ पैरामीटर यूज कर रहे हैं। अपन क्या यूज कर रहे हैं यहाँ पे, कुछ पैरामीटर यूज कर रहे हैं। अब बात आती है कि कौन-कौन से वो पैरामीटर हैं जिनको आप यूज करते हो to understand increase in protoplasm या टू अंडरस्टैंड ग्रोथ। ग्रोथ को एनालाइज करने के लिए आप कुछ पैरामीटर की बात कर रहे हो। तो बेटा पैरामीटर क्या है, वो पैरामीटर है इंक्रीज इन लेंथ। जैसे आप अगर किसी पर्टिकुलर पार्ट में लेंथ में इंक्रीजमेंट हो रहा है, जैसे पहला पैरामीटर क्या है, इंक्रीज in length. जब लेंथ में इंक्रीजमेंट हो रहा है तो आप इसको ग्रोथ बोल रहे हो, मगर वो लेंथ क्या मतलब पत्ती की लेंथ नहीं, अब वो लेंथ किसकी होगी, ऑब्वियस सी बात है वो रूट की लेंथ होगी, रूट, या फिर वो लेंथ शूट की होगी, शूट की लेंथ, या फिर वो लेंथ पॉलन की होगी, पॉलन ट्यूब की, पॉलन ट्यूब। इस तरीके के जो स्ट्रक्चर होंगे इनमें जब लेंथ बढ़ रही होगी तो आप क्या बोलोगे कि यहां पे ग्रोथ हो रही है, right. Increase in cell number, जब आप एक और पैरामीटर, दूसरा पैरामीटर क्या है, सेल नंबर में इंक्रीज होना, इंक्रीज इन, नेक्स्ट पैरामीटर क्या है बेटा, increase in cell number, increase in cell number. जब सेल के नंबर में इंक्रीजमेंट आ रहा है, सेल के नंबर में इंक्रीजमेंट जैसे at meristematic cell, meristematic cell, meristematic cell जो डिवाइडिंग सेल है, राइट। मेरिस्टेमेटिक सेल के अगर नंबर बढ़ रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है, मैं यह ऑब्वियस सी बात है कि उस पर्टिकुलर प्लांट में ग्रोथ और ज्यादा होगी। तो मेरिस्टेमेटिक सेल ऑलरेडी बहुत कम होती है, उनके नंबर बहुत ही काउंटेबल होते हैं, अगर उनका नंबर बढ़ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है ग्रोथ अपने आप ही और ज्यादा हो जाएगी। तो आप जब सेल नंबर की बात कर रहे हो तो मेरिस्टेम के रेस्पेक्ट में बात करोगे। एक और पैरामीटर है जैसे सरफेस एरिया, सरफेस एरिया का बेस्ट एग्जाम्पल है लीफ, पत्ती, सरफेस एरिया, सरफेस एरिया। आप जब भी पत्ती को ग्रोथ, पत्ती की ग्रोथ को मेजर करोगे, जैसे मान लो ये एक लीफ है, मान लीजिए ये एक लीफ है, राइट। आप इसकी लंबाई निकाल के क्या करोगे, आप इसका सरफेस एरिया निकालोगे एक बार को, तो आप क्या करोगे, इसके सरफेस एरिया की इंफॉर्मेशन निकालोगे। तो कितना सरफेस एरिया बढ़ा, मान लो पहले ये था, अब बाद में इसके बाद ये वाली कंडीशन हो गई, इसके बाद ये हो गए, तो ये सरफेस एरिया कितना बढ़ा बेटा, ये वाला सरफेस एरिया बढ़ा। तो जितना सरफेस एरिया बढ़ा आप इसको मेजर कर सकते हो कि कितना सरफेस एरिया बढ़ गया, समझ रहे हो। तो आप पत्ती के केस में क्या करोगे, इसके केस में क्या करोगे, लीफ के केस में आप सरफेस एरिया की बात करोगे। To analyse the growth you are going to discuss about surface area. आप वॉल्यूम की बात कर सकते हो कि इंक्रीज इन वॉल्यूम, वॉल्यूम के रेस्पेक्ट में एक पैरामीटर है वॉल्यूम, वॉल्यूम की बात कर सकते हो कि वॉल्यूम में इंक्रीजमेंट हो रहा है, मगर अब ये बात मैटर करेगी कि आप वॉल्यूम किस रेस्पेक्ट में बात कर रहे हो, कि किस पर्टिकुलर पार्ट के बारे रेस्पेक्ट में बात कर रहे हो। तो बेटा यहां पे आ जाएगा फ्रूट। जब आपको फ्रूट में ग्रोथ देखनी है, अगर फल में ग्रोथ देखनी है तो आप उसके वॉल्यूम की बात करोगे कि उसका वॉल्यूम बढ़ जाएगा। जैसे वाटरमेलन की अगर हम बात करें तो करीब करीब 3.5 लाख टाइम उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है। वाटरमेलन में 3.5 मिलियन लाख, सॉरी लाख टाइम्स, वो जब छोटा होता है उससे जब बड़ा बन जाता है तो आप क्या देखोगे उसका वॉल्यूम कितना ज्यादा इंक्रीज हो रहा है। तो आप क्या देखोगे यहाँ पे आप वॉल्यूम के इंक्रीजमेंट की बात कर रहे हो, राइट। और आप कहीं ना कहीं एक वर्ड और यूज होता है ड्राई वेट और फ्रेश वेट, उस रेस्पेक्ट में भी समझते हो, राइट। एक पैरामीटर और है जिसको आप बोलते हो dry weight, dry and fresh weight. तो ये कुछ पैरामीटर हैं जिनके बेसिस पे आप प्लांट में ग्रोथ को मेजर कर सकते हो। इज इट क्लियर? इतना समझ में आया सभी को? तो मैंने यहां पे क्या बताया भाई, यहां पे मैंने मेंशन किया कि प्लांट ग्रोथ मेजरेबल है। प्लांट ग्रोथ में एक्चुअली में इंक्रीज इन प्रोटोप्लाज्म होता है, बट प्रोटोप्लाज्म कितना बड़ा है इसको निकालना थोड़ा सा हार्ड है, इसीलिए आप क्या करते हो, कई सारे पैरामीटर यूज करते हो। For example increase in length, cell number, surface area, volume and dry weight and fresh weight. So this is about plant growth. Plant growth क्या है, वो मेजरेबल है। अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं फेजेस ऑफ प्लांट ग्रोथ। जब प्लांट ग्रोथ के फेज की बात होगी, जब आप प्लांट ग्रोथ के फेज की बात करोगे तो आप बोलोगे सर यहां पे तीन फेजेस हैं। वो तीन फेजेस कौन-कौन से हैं? एक आपको मेरिस्टेमेटिक फेज देखने को मिलेगा। जब भी प्लांट की ग्रोथ हो रही होगी तो एक मेरिस्टेमेटिक वाला पार्ट दिखेगा, राइट। मेरिस्टेमेटिक में आप क्या देखोगे, मेरिस्टेमेटिक को हम क्या फेज बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं डिवीजन फेज। क्या बोलते हैं इसको, बोलते ही क्या है, डिवीजन फेज। कौन सा फेज है बेटा ये, डिवीजन फेज है। आप यहां पे क्या देखोगे, इसके साइज जो है, सेल का साइज जो है, साइज स्मॉल होगा, राइट। सेल का साइज यहां पे क्या होगा, स्मॉल होगा, राइट। सेल का साइज मैं ब्रैकेट में लिख भी दे रहा हूं, यहां पे सेल का साइज क्या होगा, स्मॉल होगा। यहां पे जो न्यूक्लियस है वो क्या होगा, लार्ज न्यूक्लियस, न्यूक्लियस होगा। जब भी सेल मेरिस्टेमेटिक फेज में होगी तो आप क्या देखोगे, उस समय डिवीजन फेज चल रहा होगा, सेल का साइज स्मॉल होगा, न्यूक्लियस का साइज लार्ज होगा और यहां पे काफी सारे प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन के देखने को मिलेंगे, मैनी प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन। यहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, कई सारे प्लाज्मोडेस्मेटा के कनेक्शन देखने को मिलेंगे। वैक्यूल एब्सेंट, यहां पे आप क्या देखोगे, वैक्यूल जो होंगी वो एब्सेंट होंगे। वैक्यूल क्या होंगी यहां पे एब्सेंट देखने को मिलेंगे। यहां पे साइटोप्लाज्म डेंस होगा, डेंस साइटोप्लाज्म आपको देखने को मिलेगा। यहां पे इंटरसेल्यूलर स्पेस नहीं देखने को मिलेगा, नो इंटरसेल्यूलर स्पेस। यहां पे आपको कोई इंटरसेल्यूलर स्पेस नहीं देखने को मिलेगा। और यहां पे जो सेल वॉल होगी, सेल वॉल वो कैसी होगी, थिन होगी और प्राइमरी होगी।
Primary cell wall. कैसी सेल वॉल होगी बेटा? प्राइमरी सेल वॉल होगी, राइट? क्लियर है? ये आप क्या देखोगे जब भी कहानी मेरिस्टेमेटिक फेज की चल रही होगी, राइट? जब आप बात करोगे इलोंगेशन फेज की तो आप यहां पे क्या देखोगे? इंक्रीज इन प्रोटोप्लाज्म, राइट? यहां पे क्या देखोगे? डिपोजिशन इन सेल वॉल, और क्या देखोगे? वैक्यूलेशन स्टार्ट, यहां पे वैक्यूल्स का बनना स्टार्ट हो जाएगा, राइट? तो ये इवेंट आपको कहां देखने को मिलेंगे? ये इवेंट आपको देखने को मिलेंगे इलोंगेशन फेज में। क्लियर है? आप ये वाले पार्ट की बात कर रहे हो, आप इलोंगेशन फेज की बात कर रहे हो। जब सेल इलोंगेशन फेज में जाएगी तो आप क्या देखोगे, वहां पे प्रोटोप्लाज्म बढ़ रहा होगा, वहां पे डिपोजिशन हो रहा होगा सेल वॉल में, वहां पे इलोंगेशन स्टार्ट हो रहा होगा, राइट? जब आप मैचुरेशन फेज की बात करोगे तो यहां पे आप क्या देखोगे, सेल परमानेंट हो जाएंगी, राइट? सेल क्या हो जाएंगी, सेल बिकम परमानेंट। मैचुरेशन की बात करें तो यहां पे आप क्या बोलोगे, cell become permanent, permanent cell हो जाएंगे, right? Cell shape and size fix, cell का शेप और साइज फिक्स हो जाएगा, राइट? यहां पे आप क्या देखोगे, जो डिपोजिशन था, deposition in cell wall completes, ये क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। Is it clear? So this is all about phase of plant growth. ध्यान से देखिए, समझिए और यहाँ पे एनालाइज करिए कि ये ये इवेंट आपको देखने को मिलेंगे कि जब भी प्लांट ग्रोथ हो रही होगी उसमें आपको तीन फेजेस मिलेंगे। मेरिस्टेमेटिक फेज, मेरिस्टेमेटिक फेज एक देखने को मिलेगा, एक इलोंगेशन फेज देखने को मिलेगा, एक मैचुरेशन फेज। मेरिस्टेमेटिक फेज को आप डिवीजन फेज बोल रहे हो, यहाँ पे सेल का साइज स्मॉल होगा, न्यूक्लियस का साइज बड़ा होगा और यहाँ पे कई सारे प्लाज्मोडेस्मेटा के कनेक्शन देखने को मिलेंगे, यहाँ पे वैक्यूल्स एब्सेंट मिलेगी, डेंस साइटोप्लाज्म होगा यहाँ पे और कोई इंटरसेलुलर स्पेस नहीं मिलेगा और यहाँ पे सेल वॉल प्राइमरी होगी और थिन होगी। जब आप बात करेंगे इलोंगेशन फेज की, इलोंगेशन फेज में आप देखेंगे इंक्रीज इन प्रोटोप्लाज्म होगा, प्रोटोप्लाज्म और बढ़ता जाएगा, डिपोजिशन होने लगेगा सेल वॉल में और वैक्यूलेशन होने लग जाएगा। यहाँ पे वैक्यूलेशन नहीं था, यहाँ पे वैक्यूल एब्सेंट थी, यहाँ पे वैक्यूलेशन स्टार्ट हो गया और यहाँ पे वैक्यूलेशन कंप्लीट भी हो जाता है और सेल परमानेंट हो जाएगी, सेल का साइज और शेप फिक्स हो जाएगा और डिपोजिशन जो सेल वॉल में चल रहा था वो कंप्लीट हो जाएगा। So these all are event that are perform during the phase of plant growth. Plant growth के फेज में जो इवेंट परफॉर्म होते हैं।
अब हम बात करेंगे ग्रोथ रेट की। नेक्स्ट इज ग्रोथ रेट। आप मुझे बताइए प्लांट में ग्रोथ रेट की जब हम बात करते हैं, जब हम प्लांट ग्रोथ रेट की बात करते हैं तो दो तरीके के ग्रोथ आपको अपन को देखने को मिलते हैं। एक होता है अर्थमेटिक ग्रोथ और एक होता है जियोमेट्रिक ग्रोथ। मैंने काफी हद तक चीजें इसीलिए बोर्ड पे डायग्रामेटिकली भी रिप्रेजेंट की हुई है जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो, राइट। तो अपन समझेंगे अब यहाँ पे कि जो प्लांट में ग्रोथ है या फिर जो प्लांट में ग्रोथ रेट है, पहले तो इसका मीनिंग क्या है, what is meaning of growth rate, ये ग्रोथ रेट रिप्रेजेंट क्या करना चाह रहा है, इसका मीनिंग क्या है। तो देखो समझो कि increase in length, size and number of cell, increase in cell के इन सेल या इंक्रीज इन लेंथ बोलो, लेंथ, साइज, और आप कई सारी इस तरीके की प्रॉपर्टी शो कर सकते हो जैसे नंबर ऑफ सेल, और आप क्या मेंशन कर सकते हो नेक्स्ट, आप बोल सकते हो volume, volume per unit area, per unit area. ये सारे के सारे इवेंट, ये सारी की सारी कंडीशन आपको क्या देख रही है आप, मगर एक बात की एक चीज जरूर मेंशन करोगे, per unit area, per unit time, with respect to time, time के साथ आप इस चीज को मेंशन करोगे। टाइम जब भी रेट की बात हो रही होती है तो विद रेस्पेक्ट टू टाइम आप बात करते हो, राइट। पर यूनिट टाइम जरूर मेंशन कर सकते हो, राइट। पर यूनिट टाइम को आप बिल्कुल भूलेंगे नहीं, area per unit time, time जरूर मेंशन करेगा। तो यहां पे एक चीज समझो कि जो ग्रोथ रेट है, यहां पे जो ग्रोथ रेट है, ग्रोथ रेट वो दो तरीके से काम करेगा या दो टाइप के हैं। ग्रोथ रेट यहां पे आपको दो टाइप के मिलेंगे, एक कहलाएगा अर्थमेटिक, एक मिलेगा जियोमेट्रिक। दो टाइप के आपको ग्रोथ देखने को मिल जाएंगी, राइट। जैसे पहले बात करते हैं अर्थमेटिक की। अर्थमेटिक में आप क्या देखेंगे, ये आपको कंपैरेटिवली स्लो मिलेगा, राइट, और ये आपको सेम मिलेगा, same with time, right. Geometric में आपको कंडीशन डबल मिलेंगी। यहां पे आप क्या देखोगे, जैसे एक लाख थी आपकी सैलरी, वो दो लाख हो गई, दो से चार लाख हो गई, चार से छह लाख हो गई, ऐसे। अर्थमेटिक में आपको ऑर्डर देखने को मिलेगा, समझ रहे हो, ऑर्डर देखने को मिलेगा। चलिए एक एक करके दोनों की बात कर लेते हैं, एक एक करके बात कर लेते हैं इनको, एक एक करके यहां पे दोनों की बात करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं, सबसे पहले देखते हैं अर्थमेटिक की। चलिए अर्थमेटिक की जब हम बात करेंगे तो इसको थोड़ा सा जूम इन करके देखते हैं।
चलिए समझना स्टार्ट करते हैं अर्थमेटिक। देखो यहाँ पे अर्थमेटिक में आपको डायग्रामेटिकली भी चीजें दिखाई गई हैं कि पहले कितनी सेल थी, मान लो दो सेल थी, दो सेल में से एक सेल डिवाइडिंग हो गई, एक सेल ने डिवाइड करना बंद कर दिया, राइट। तो अब यहाँ पे क्या देखोगे कि एक सेल ने डिवाइड नहीं किया, एक सेल डिवाइड कर रही, तो दो से कितनी सेल हो गई, तीन सेल हो गई। फिर आप क्या देखोगे, रेस्ट जो सेल थी वो डिवाइडिंग, वो परमानेंट हो गई, ये दो परमानेंट हो गई, फिर ये लास्ट वाली ने डिवाइड किया, इसने फिर डिवाइड किया, फिर ये दोनों अब क्या हो गई, चार सेल हो गई। फिर इसके बाद अगला जो डिवीजन होगा तो पिछली तीन जो है वो परमानेंट हो गई, एक दो तीन, ये तीन परमानेंट हो गई, ये वाली फिर से डिवाइड कर जाएगी। तो आप क्या देखोगे, चार पांच हो गई, एक दो तीन चार पांच। इस तरीके से आप क्या देखोगे, ग्रोथ जब हो रही है तो आपको एक लीनियर कंडीशन मिलेगी, विद टाइम एक आपको प्रॉपर ग्रोथ मिलेगी, कंसिस्टेंट ग्रोथ मिलेगी। तो यहां पे आप क्या देखोगे, cell divide into two, one become permanent and other keep dividing on, right. यहां पे जब भी अर्थमेटिक की बात हो रही होगी तो when cell divide into two daughter cell, one become permanent and other keep on dividing. पहली बात यहां पे ये कंडीशन देखने को मिल रही है कि जब भी ऐसी कंडीशन मिलेगी, अर्थमेटिक की मिलेगी, तो एक आपको डिवाइड करती हुई दिखेगी और दूसरी परमानेंट बनती चली जाएगी, राइट। और यहां पे आपको जो कंडीशन दिखेगी वो लीनियर कंडीशन दिखेगी, growth appear to be linear. यहां पे आपको ग्रोथ कैसे दिखेगी, मतलब आप यहां पे कह सकते हो फिक्स रेट पे ग्रो, ग्रोथ जो देखने को मिल रही है वो एक फिक्स रेट पे देखने को मिलेगी, राइट। ग्रोथ कैसे देखने को मिल रही है, एक पर्टिकुलर फिक्स रेट पे देखने को मिल रही है। एग्जाम्पल यहां पे आप देख सकते हो कि लेंथ ऑफ रूट, जो रूट की जो लेंथ बढ़ती है वो इसी मैनर में बढ़ेगी। रूट की जो लेंथ बढ़ती है, एग्जाम्पल आप मेंशन कर सकते हो, लेंथ ऑफ रूट, रूट की जो लेंथ है बेटा वो कुछ इसी तरीके से काम करेगी। आप यहां पे देखो कैसे निकालोगे कंडीशन कि मान लो कितनी ग्रोथ हुई, यहां पे इस, इस डायग्राम में समझो कि L T after time T, जो लेंथ में इंक्रीजमेंट हुआ, लेंथ आफ्टर टाइम टी, आप क्या मेंशन करोगे कि लेंथ जो बिगिनिंग में थी प्लस यहां पे जो आर है, आर क्या है, ग्रोथ रेट के, ग्रोथ रेट क्या है, ग्रोथ रेट की एक वैल्यू होगी, ग्रोथ रेट की वैल्यू होगी, और पर यूनिट टाइम वो टाइम के साथ साथ कितनी तेजी से बढ़ रहा है। बस आप जैसे ही इस वैल्यू को सॉल्व करोगे आपके सामने क्या निकल के आ जाएगा, आपके सामने लेंथ निकल के आ जाएगी। लेंथ कब, कब की लेंथ निकल के आ जाएगी, लेंथ आफ्टर टाइम टी। जब भी आपको लेंथ निकालनी है आफ्टर टाइम टी, एक टी समय के बाद निकल के आ जाएगी। एल नॉट क्या है, एल नॉट यहाँ पे ये लिखिए length at the beginning, growth rate and time. इसीलिए मैंने आपको क्लियर कट यहाँ पे ये इमेज दिखाई हुई है। यहाँ पे ये ग्रोथ दिख रही है, ये कैसी दिख रही है, लीनियर ग्रोथ दिख रही है, एक फिक्स रेट पे ग्रोथ दिख रही है। बताओ इतना क्लियर है, ये पॉइंट क्लियर हुआ? यहां पे आर वैल्यू जो है, आर वो ग्रोथ रेट आपको क्या देखने को मिल रहा है, कांस्टेंट देखने को मिल रहा है। ऐसी आपको कंडीशन कहां मिलती है, लेंथ ऑफ रूट, जब रूट की आप ग्रोथ की बात कर रहे हो। इज इट क्लियर, इतना समझ में आया? चलिए बढ़ते हैं अगले की तरफ, और अगला क्या है अपना, जियोमेट्रिक ग्रोथ। जियोमेट्रिक ग्रोथ की अब हम बात करेंगे कि जियोमेट्रिक वाली ग्रोथ जो है इसमें क्या हो रहा है, राइट, इसकी बात करते हैं। चलो, इज इट ओके, ये वाला पार्ट तो क्लियर है ना, वेरी गुड। ग्रोथ रेट में अगले की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट कहलाता है geometric, geometric growth, geometric growth rate. दूसरा आपका क्या है भाई, जियोमेट्रिक ग्रोथ है। यहां पे आप क्या देखोगे, ये most of the plant part में आपको देखने को मिलेगा। ये कहां पे मिलता है, मोस्ट ऑफ, अभी समझाता भी हूं इसको, मोस्ट ऑफ प्लांट पार्ट में आपको ये देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल समझ लो, जैसे एग्जाम्पल में अगर मैं बात करूं, जैसे जो फ्रूट होता है, राइट, जो फ्रूट का वेट बढ़ता है, increase in weight of fruit, जो फल का जो वेट बढ़ता है वो कहीं ना कहीं इसी मैनर में ही बढ़ता है, राइट। यहां पे आपको जो कंडीशन देखने को मिलेगी, जो कर्व देखने को मिलेगा, उसको बोलते हैं सिग्मोइडल, सिग्मोइडल कर्व। यहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, स्टार्टिंग में तो धीरे धीरे हो रही है चीज, धीरे धीरे बन रही है, बाद में बहुत तेजी से बढ़ेगी, राइट। यहां पे आप क्या देखोगे, बहुत तेजी से इंक्रीमेंट होगा। क्लियर है? ओके, चलो देखते हैं इधर। यहां पे देखो हो क्या रहा है कि पहले मान लो देखो स्टार्टिंग में ग्रोथ कम है, कैसे कम है कि मान लो स्टार्टिंग में दो सेल थी, अब दो से कितना बढ़ा, चार बढ़ा, चार से कितना हुआ आठ हुआ, आठ से कितना हुआ सोलह, तो यहां तक इतने पीरियड ऑफ टाइम तक स्लो ग्रोथ ऑब्जर्व, यहां पे स्लो ग्रोथ ऑब्जर्व हो रही है। क्यों? क्योंकि अब ये वो दिख नहीं रही, एक सेल वैसे ही नहीं दिखेगी, दस सेल भी नहीं दिखेगी, पचास सेल भी नहीं दिखेगी, सौ सेल, मगर जैसे ही ये वैल्यू एक पीरियड ऑफ टाइम के बाद आप क्या देखोगे, हजार सेल हुई, हजार से कितनी होंगी दो हजार, दो हजार से कितनी होंगी चार हजार, चार हजार से कितनी होंगी, ऐसे धीरे धीरे करके आप क्या देखोगे ये पहुंच जाएंगी हंड्रेड के, हंड्रेड के से कितनी होंगी टू हंड्रेड के, राइट। इस पीरियड ऑफ टाइम में आप क्या देखोगे ग्रोथ विजुअल होगी।
ग्रोथ विजिबल, मतलब आपको दिखेगा कि बहुत तेजी से फल ग्रो कर रहा है। स्टार्टिंग में फल बहुत ग्रो कर रहा होता है, बहुत स्पीड से ही ग्रो कर रहा होता है, मगर वो ऑब्जर्वेबल कंडीशन नहीं होती, और फिर इसके बाद एक पीरियड के साथ जाके वो रुक जाएगी, ग्रोथ स्टॉप। वहां पे उस समय फिर वो ग्रोथ रुक जाएगी, फिर वहां पे डिफरेंशिएशन स्टार्ट होगा, वहां पे उसका पकना शुरू हो जाएगा, राइट। फल के केस में अगर आप बात करो तो आप क्या देखोगे, फल एक पर्टिकुलर साइज अटेन कर लेगा, फिर उसके बाद पकना शुरू हो जाएगा। तो ये कंडीशन आपको देखने को मिलती है। तो आप जब साइज और वेट की बात कर रहे हो तो स्टार्टिंग में देखो धीरे धीरे बढ़ रही है बात, स्टार्टिंग में बात कैसे बढ़ रही है, बहुत धीरे धीरे बढ़ रही है, क्योंकि वो अब जल्दी शो नहीं हो रही है, राइट। फिर जैसे ही बढ़ना शुरू होगी तो एक्सपोनेंशियल फेज आ जाएगा, एक्सपोनेंशियल फेज के बाद वो जब साइज बढ़ जाएगा फिर वो रुक जाएगी, स्टेशनरी फेज आ जाएगी। तो इस तरीके की कंडीशन आपको कहां देखने को मिलेगी, वेट ऑफ फ्रूट में, फ्रूट का जब वेट बढ़ेगा, राइट। तो आप जब अगर इसको निकालना शुरू करो कि आप निकालना शुरू करो कि इसकी वैल्यू क्या आती है, तो आप क्या देखोगे कि यहां पे इनिशियल वेट होगा और एक फाइनल वेट होगा, राइट। एक इनिशियल वेट होगा और एक फाइनल वेट होगा। फिर यहां पे आप क्या देखोगे, ज्योमेट्रिक ग्रोथ रेट, यहां पे एक जी की वैल्यू काम करती है, या इसको आर भी बोलते हैं। आर क्या होता है, ज्योमेट्रिक, ज्योमेट्रिक ग्रोथ रेट। तो आप इसको एक फॉर्मूले के रेस्पेक्ट में भी मेंशन कर सकते हो कि फाइनल वेट, जो मान लो वेट बढ़ा after time T, W T, final weight after time T, इसको आप कैसे निकालोगे, इनिशियल वेट, इनिशियल कितना वेट था और इसको आप मल्टीप्लाई किससे करोगे, ई की पावर आर टी से, राइट। इसको कैसे मेंशन करोगे, ई की पावर आर टी। इस तरीके से एक फॉर्मूला काम करेगा यहां पे। W T weight after time T, W T बोले तो weight after time T, after time T किस पे डिपेंड करेगा, डब्ल्यू नॉट पे, इनिशियल वेट पे। और यहां पे ई का मतलब क्या है, ई यहां पे नेचुरल लॉग है, बेस ऑफ नेचुरल लॉग। ये क्या है भाई, ई क्या है, base of natural log, right. और आर यहां पे क्या है, एफिशिएंसी रेट। आर को क्या बोलेंगे अपन, एफिशिएंसी रेट बोलेंगे या ज्योमेट्रिक ग्रोथ रेट बोलेंगे। एफिशिएंसी रेट भी बोल सकते हो इसको, एफिशिएंसी रेट बोलो, या फिर इसी को आप क्या बोल सकते हो, ज्योमेट्रिक ग्रोथ रेट। तो आप क्या बोलोगे, W T after time, weight after time T is initial weight into E की पावर आर टी। इस तरीके से आप इसका वैल्यू को फाइंड आउट करोगे, राइट। पॉइंट याद रखना कि यहां पे जो ग्रोथ मिल रही है, इस ग्रोथ को क्या बोलते हैं, सिग्मोइडल ग्रोथ। तो बेटा एक चीज समझ में आ गई कि एक होती है ज्योमेट्रिकल ग्रोथ जिसमें आपको सिग्मा वाली कंडीशन मिलती है, सिग्मोइडल मिलती है, और एक कंडीशन क्या है, अर्थमेटिक। अर्थमेटिक, अर्थमेटिक वाली कंडीशन में आपको क्या मिलती है, लीनियर ग्रोथ मिलती है।
इन दोनों पॉइंट को थोड़ा सा ध्यान रखना, क्लियर है? तो ये हमने बात कर ली यहां पे ग्रोथ रेट की। बोलो बच्चा समझ में आ गया क्या? इतना पार्ट क्लियर है सभी को? किसी को कोई यहां पे दिक्कत, डाउट आ रहा है कोई? बहुत बढ़िया, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। तो यहां पे हमने ग्रोथ रेट की बात कर ली, अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं नेक्स्ट पार्ट को, that is called absolute growth and relative growth. अच्छा, एब्सोल्यूट ग्रोथ और रिलेटिव ग्रोथ अपन ये यूज करेंगे कहां पे? लीफ के रेस्पेक्ट में। कैसे, क्या है ये, क्या मीनिंग है इसका, शुरुआत करते हैं। देखो सबसे पहले हम समझते हैं एब्सोल्यूट ग्रोथ क्या होती है, right. Absolute growth, absolute growth बोलो या फिर इसी को एक्चुअल ग्रोथ बोलो, राइट। इसी को और क्या बोल सकते हो, एब्सोल्यूट ग्रोथ या फिर एक्चुअल ग्रोथ, सही है। हम क्या बोल रहे हैं इसको, एब्सोल्यूट ग्रोथ बोल रहे हैं या फिर एक्चुअल ग्रोथ बोल रहे हैं। जैसे यहां पे समझो, इस वाले, इस वाले ए डायग्राम को लो, ये ए है और ये बी है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए चलना। देखो एक्चुअल ग्रोथ की जब भी बात करेंगे, मान लो एक लीफ थी, एक छोटू सी लीफ थी, राइट, उसके सरफेस एरिया में इंक्रीजमेंट हुआ, राइट। तो आप क्या देखोगे यहाँ पे सरफेस एरिया पहले कितना था उसका, surface area, surface area starting में मान लीजिए ए था, right. After time T, after time T, after increasement, after increase उसका जो सरफेस एरिया हो गया वो कितना हो गया, मान लो स्टार्टिंग में हम क्या बोल रहे थे, ए था, ए की वैल्यू क्या थी 5 सेंटीमीटर स्क्वायर, बाद में क्या हो गया ए डैश हो गया। मान लो ए डैश की वैल्यू क्या होगी, मान लो 5 सेंटीमीटर स्क्वायर से कितनी वैल्यू होगी 10 सेंटीमीटर स्क्वायर, कितनी वैल्यू हो गई 10 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहां पे आप क्या बताओगे कि जो एब्सोल्यूट ग्रोथ है इस पर्टिकुलर केस में, इस एक ये पहले केस लो, इसमें जो एब्सोल्यूट ग्रोथ है इस पर्टिकुलर केस में आप क्या बोलोगे, जो एब्सोल्यूट ग्रोथ है वो कितनी हुई, जो एक्चुअल ग्रोथ है, या ऊपर ही थोड़ा सा खिसका लेते हैं, एब्सोल्यूट ग्रोथ इस पर्टिकुलर केस में कितनी हुई या एक्चुअल ग्रोथ कितनी हुई वो समझते हैं। एक ये केस समझ रहे हो आप, यहां पे जो एब्सोल्यूट ग्रोथ है वो कितनी हुई बेटा, वो देखो कितनी हुई एब्सोल्यूट ग्रोथ या फिर एक्चुअल ग्रोथ कैसे निकालोगे, निकालने का तरीका याद रखो एक तो कि हम कैसे निकालेंगे इसको, कि फाइनल जो है उसमें से इनिशियल को माइनस कर दो। एक्चुअल ग्रोथ एब्सोल्यूट ग्रोथ कैसे निकालोगे, फाइनल माइनस इनिशियल, इनिशियल जितनी थी उसमें से हमने फाइनल वाली वैल्यू को घटा दिया, ये आपकी क्या आ गई, एक्चुअल ग्रोथ आ गई। तो हमारी फाइनल क्या है, फाइनल है 10 माइनस कितना करेंगे 5, तो अपने पास जो वैल्यू आएगी 5 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपकी क्या निकल के आ गई, एब्सोल्यूट ग्रोथ निकल के आ गई। इतना समझ में आया, इतना समझ में आया। अब रिलेटिव ग्रोथ निकालेंगे। देखो रिलेटिव ग्रोथ कैसे निकालेंगे इसी पर्टिकुलर केस में, अभी फिर इसके आगे एक और केस, केस बताऊंगा। रिलेटिव ग्रोथ, रिलेटिव ग्रोथ कैसे निकालोगे? रिलेटिव ग्रोथ को निकालने का एक पर्टिकुलर तरीका है, वो क्या है? फाइनल माइनस इनिशियल और अपॉन में इनिशियल रख दोगे। क्या निकालोगे? फाइनल माइनस इनिशियल अपॉन में इनिशियल रख दो, इनिशियल वैल्यू रख दो अपॉन में। अब आप इसको जरा समझो, अब आप क्या देखोगे? अच्छा, रिलेटिव ग्रोथ का मतलब क्या है? In relation to initial condition, in relation to, in relation to initial condition, initial, in relation to initial, initial के रेस्पेक्ट में कितना कंडीशन आई। तो देखो फाइनल क्या थी, फाइनल हमारे पास क्या थी, 10 थी, माइनस इनिशियल क्या थी, 5 थी, अपॉन इनिशियल क्या थी, 5 थी, राइट। तो ये परसेंटेज में भी निकलती है, एक बात और याद रखना, इसको अपन परसेंटेज में निकालेंगे, राइट। तो आप क्या निकाल रहे हो, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, इंटू हंड्रेड भी करोगे क्योंकि परसेंटेज निकाल रहे हो, इंटू हंड्रेड, तो फाइव ऊपर फाइव आ गया, अपॉन फाइव आ गया, इंटू हंड्रेड कर दोगे आप, इंटू हंड्रेड, तो फाइव वन फाइव, ये क्या आ जाएगी, हंड्रेड परसेंट। परसेंटेज कितनी आई इसकी, हंड्रेड परसेंट ग्रोथ। वैल्यू जब सॉल्व करोगे तो कितनी आ रही है, हंड्रेड परसेंट। तो आप क्या देख रहे हो इस पर्टिकुलर केस में, जब इसका साइज देखो थोड़ा सा बढ़ रहा है, जब स्टार्टिंग में ग्रोथ हो रही है तो आप इसको क्या बोल रहे हो, हंड्रेड परसेंट ग्रोथ। इसको क्या आपने बोला, हंड्रेड परसेंट ग्रोथ हो रही है। यहां पे रिलेटिव ग्रोथ कितनी है, हंड्रेड परसेंट। अब आगे समझना है इसी के, यहां पे अब आगे समझना कि ये जो आपने बात की, ये आपने किसके रेस्पेक्ट में बात की हुई है भाई, ये आपने बात की हुई है एब्सोल्यूट ग्रोथ और relative growth with respect to small leaf, with respect to small leaf. आपने जो छोटी सी लीफ थी इसके रेस्पेक्ट में बात की थी, राइट। इसका एब्सोल्यूट ग्रोथ निकाला तो आपने एब्सोल्यूट ग्रोथ निकाला तो फाइनल टेन था, माइनस फाइव कर दिया तो आपने इसको क्या निकाला भाई, फाइव आ रही है, ये वैल्यू कितनी आ रही है, फाइव सेंटीमीटर, राइट। अब जब इसकी रिलेटिव निकाली, रिलेटिव जब निकाली तो आपने क्या किया, final minus initial upon initial multiply by hundred, क्योंकि परसेंटेज निकालनी थी, तो five upon five into hundred, ये वैल्यू आ गई कितनी, हंड्रेड परसेंट। कितने परसेंट, हंड्रेड परसेंट। तो आपने इसके केस में ये बात निकाली है, क्लियर है, गुड, बहुत ही बढ़िया। अब आप मान लो एक बड़ी पत्ती है, राइट, जिसमें इनिशियल साइज पचास है और जो फाइनल जो बाद में ग्रोथ के बाद जो वैल्यू आई वो कितनी आई, पचपन आ गई, राइट। अब देखो यहां पे कहानी बदलती हुई नजर नजर आएगी आपको। यहां पे आप क्या देख रहे हो, बड़ी वाली पत्ती के लिए फॉर बी कंडीशन, राइट, ये बी कंडीशन के लिए, ये ए कंडीशन के लिए था, बी कंडीशन, दोनों को जब समझ जाओगे, रिलेट करोगे, तब समझ में वैल्यू एकदम क्लियर आ जाएंगी। देखो यहां पे बी वाले केस में आप क्या देख रहे हो, इनिशियल वैल्यू क्या थी, इनिशियल क्या है, सरफेस एरिया इनिशियल में क्या है, सरफेस एरिया इनिशियल में क्या है, मान लो 50 है, राइट, 50 सेंटीमीटर स्क्वायर। फाइनल में क्या है, जब आफ्टर इंक्रीज, आफ्टर इंक्रीज क्या है, मान लो ए डैश है, ए डैश की वैल्यू क्या है, 55 है, राइट, 55 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहां पे जो एब्सोल्यूट ग्रोथ है और रिलेटिव ग्रोथ है उसमें अंतर देखने को मिलेगा। एब्सोल्यूट ग्रोथ आपको क्या देखने को मिलेगी, फाइनल माइनस इनिशियल। देखो अभी भी जो एब्सोल्यूट ग्रोथ होगी वो सेम ही होगी। फाइनल क्या है 55 माइनस इनिशियल क्या है 50, वैल्यू कितनी आ गई 5 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्या यहां पे एब्सोल्यूट ग्रोथ में कोई अंतर आया? नहीं, क्योंकि देखो एब्सोल्यूट ग्रोथ पहले भी 5 थी अब भी 5 है, मगर यहां पे रिलेटिव ग्रोथ अंतर दिखाएगी। यहां पे जो रिलेटिव ग्रोथ है, रिलेटिव ग्रोथ, अब इसमें आपको अंतर देखने को मिलेगा। रिलेटिव ग्रोथ में क्या कंडीशन है भाई, रिलेटिव ग्रोथ में सर कंडीशन है कि यहां पे हमने अभी फॉर्मूला लगाया था final minus initial, final minus initial, final minus initial upon initial into 100। Percentage के रेस्पेक्ट में जब निकालेंगे तो इंटू 100 कर देंगे। फाइनल हमारी क्या थी 55 थी, इनिशियल क्या थी हमारी 50 थी, अपॉन इनिशियल क्या है 50 है इंटू 100। इसको सॉल्व करेंगे तो 55, आप यहां क्या देखोगे 5 अपॉन, ये क्या आ जाएगा 5 अपॉन 50 इंटू 100, राइट। एक जीरो से एक जीरो कट गया, 5 से 5 कट गया, ये क्या आ गया 10%। यहां पे देखो इंक्रीज कितना आ रहा है, 10% आ रहा है। कितना ग्रोथ आपको यहां दिख रहा है, यहां पे रिलेटिव ग्रोथ अगर बात कर रहे हो तो 10% ओनली, ये आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है। मैं यही बता रहा था कि जब आप, जब आप बात किसकी कर रहे हो, जब आप रिलेटिव ग्रोथ की बात कर रहे हो, जब छोटी पत्ती है तो देखो एब्सोल्यूट ग्रोथ रिलेटिव ग्रोथ काफी हद तक सेम आ रही है, या क्या, या क्या आ रही है कि जो एब्सोल्यूट ग्रोथ है वो तो 5% ही है, मगर जो रिलेटिव ग्रोथ है वो पूरी पूरी ओवरऑल के रेस्पेक्ट में डबल हो गई। क्या ओवरऑल के रेस्पेक्ट में डबल हो गई? यस सर, ओवरऑल के रेस्पेक्ट में तो पहले 5 थी अब डबल हो गई। तो यहां पे जो एब्सोल्यूट ग्रोथ है वो क्या है 5% है, मगर जो रिलेटिव ग्रोथ है वो 100% है। 100% रिलेटिव ग्रोथ, रिलेटिव ग्रोथ कितनी है 100%। क्या यहाँ पे रिलेटिव ग्रोथ इनिशियल के कंपैरिजन में 100% है? नहीं, इनिशियल के कंसेप्ट में तो 10% ही बढ़ी है, क्योंकि इनिशियल क्या था 50, अगर ये 50 से 100 हो जाता तो मैं ये बोलता कि इसमें ओवरऑल ग्रोथ क्या है 100% है। आया समझ में? तो विद रेस्पेक्ट टू जब इनिशियल बात करोगे, विद रेस्पेक्ट टू इनिशियल बात करोगे तो आप क्या देखोगे रिलेटिव ग्रोथ में इन रेस्पेक्ट टू या in relation to, in relation to initial बात होगी, और यहां पे एक्चुअल जितनी बढ़ रही है, ए एक्चुअल, एक्चुअल जो ग्रोथ हो रही है इसकी बात होगी। आया क्या समझ में? इतना समझ में आ गया क्या? बताओ मुझे। Is it clear to all of you? This is about absolute growth and relative growth. बताओ मुझे भाई, इतना क्लियर हुआ क्या? किसी को कोई डाउट है इस पार्ट में?
इस पार्ट में अगर किसी को कोई भी डाउट हो तो आप मुझे बता दीजिए। देखो यहाँ पे ये वैल्यू भी कैलकुलेट करके दिखा देता हूं कि यहाँ पे जो एब्सोल्यूट ग्रोथ हुई है वो कितनी हुई है, पचपन माइनस पचास, राइट, मतलब यहाँ पे भी पांच परसेंट हुई है। तो देखो एब्सोल्यूट ग्रोथ दोनों की सेम है, एब्सोल्यूट ग्रोथ दोनों कंडीशन में क्या है, सेम है। देख लीजिए, बताओ भाई एब्सोल्यूट ग्रोथ दोनों की सेम है? यस सर, दोनों की एब्सोल्यूट ग्रोथ सेम है। क्या यहाँ पर रिलेटिव ग्रोथ भी सेम है? देख लेते हैं सर रिलेटिव ग्रोथ सेम है या नहीं है। चलो भाई देख लो, फिर शुरुआत कर दो फिर। तो देखो यहां पर रिलेटिव ग्रोथ की बात क्या कर रहे हो, पचपन माइनस पचास अपॉन पचास इंटू हंड्रेड, ये वैल्यू आ गई पांच अपॉन पचास इंटू हंड्रेड और ये वैल्यू आ जाएगी टेन परसेंट। तो यहां पे आप क्या देख रहे हो कि बेटा यहां पे जो कंडीशन है, यहां पे ये देखो अलग अलग है, एब्सोल्यूट ग्रोथ दोनों की सेम है। इज इट क्लियर? इतना समझ में आ गया क्या? आगे बढ़े, चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं और समझते हैं नेक्स्ट पार्ट को। अब आप देखेंगे डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन और री डिफरेंशिएशन क्या होता है। देखो पहले समझ लो डिफरेंशिएशन को। डिफरेंशिएशन बोले तो getting an identity, getting an identity. मान लीजिए ये एक शूट टिप थी, यहाँ पे मेरिस्टेमेटिक सेल थी, यहाँ पे ये डिवाइड हो गई, ये क्या हो गई, ये मान लो मेरिस्टेमेटिक सेल नीचे की जो बची हुई सेल है ये परमानेंट सेल हो गई, ये ऊपर की मेरिस्टेमेटिक सेल है, डिवाइडिंग सेल है, ये क्या है, मेरिस्टेमेटिक सेल है। इतना समझ में आया? ये क्या है भाई, डिफरेंशिएशन हुआ। यहाँ पे ये ये मेरिस्टेमेटिक सेल थी, डिवाइडिंग वाली थी, इनमें जब डिफरेंशिएशन हुआ, आफ्टर डिफरेंशिएशन इनमें क्या हुआ, पहले ये तो पहले इनका भी नेचर क्लियर नहीं था, मगर डिफरेंशिएशन के बाद ये क्या बन गई, परमानेंट। मेरिस्टेमेटिक में क्या हुआ, मान लीजिए डिफरेंशिएशन हुआ और फिर नीचे वाली ये जो सेल है अब ये परमानेंट हो गई है, ये स्पेशल टाइप की सेल हो गई है जिनको हम स्पेसिफिकली बोल सकते हैं कि मान लो ये कौन सी सेल है, ये कॉर्टेक्स की सेल है या कोई ये पर्टिकुलर स्पेसिफिक सेल है जो परमानेंट परमानेंट सेल डिवाइड नहीं करेंगी, मेरिस्टेमेटिक सेल डिवाइडिंग करेंगी, डिवाइडिंग है ये अब नॉर्मली डिवाइड नहीं करेंगी, नॉर्मली डोंट डिवाइड, नॉर्मली ये डिवाइड नहीं करेंगे, राइट। ये अब डिवीजन के प्रोसेस को नहीं शो कर रही है एक बार को, राइट, ये नॉर्मली डिवाइड नहीं कर रही हैं। तो इनको क्या बोला, परमानेंट सेल बोल दिया हमने। कैसे हुई ये, डिफरेंशिएशन के बाद। डिफरेंशिएशन के बाद क्या हुआ, इनको एक आइडेंटिटी मिल गई कि अब ये पर्टिकुलर टाइप की मान लो कॉर्टेक्स की सेल है तो ये परमानेंट हो गई। इतना समझ में आया। अब अब क्या हुआ कि एक पीरियड के बाद, अब एक पीरियड के बाद इन्हीं पर्टिकुलर डिवाइडेड सेल में, इन पर्टिकुलर मान लो ये ऊपर की डिवाइडिंग सेल थी, इसी पर्टिकुलर में ये वाली जो सेल है इन्होंने अपनी दोबारा से आइडेंटिटी लूज कर दी। ये पहले परमानेंट थी, ये वाली कौन सी, ये वाली, ये कैसी थी, परमानेंट थी, मगर अब ये again start dividing, again अब क्या करेगी, अब ये अपनी आइडेंटिटी को लूज कर देंगी। जो परमानेंट सेल थी वो डी डिफरेंशिएट हो गई, लूजिंग आइडेंटिटी। अब ये क्या करेंगी, डी डिफरेंशिएट होने लग जाएंगी। क्या करेंगी, डी डिफरेंशिएट, डी डिफरेंशिएट। ये कैसी हो गई परमानेंट सेल, अब कैसी हो गई, देखो पहले येलो से बनाया था, परमानेंट सेल थी, नहीं डिवाइड कर रही थी, मगर इन्हीं में से ये क्या करेंगी, ये जो परमानेंट सेल थी यही अब डी डिफरेंशिएट होने लग गई। डी डिफरेंशिएट का मतलब होता है लूजिंग आइडेंटिटी, अपनी आइडेंटिटी लूज करना, लूज आइडेंटिटी। लूज आइडेंटिटी का मतलब है अब ये अपनी आइडेंटिटी, आइडेंटिटी क्या थी इनकी कि ये डिफरेंशिएटेड सेल है, ये डिवाइड नहीं करेंगी, इन्होंने अपनी आइडेंटिटी को खोना शुरू कर दिया, मतलब इन्होंने अपनी आइडेंटिटी लूज कर दी, ये डी डिफरेंशिएट होने लग गई। और अब दोबारा से ये नई आइडेंटिटी लेने के लिए रीडिफरेंशिएट करेंगी, रीडिफरेंशिएट, रीडिफरेंशिएट मतलब again start, again start division and get new identity, get new identity. और इस समय क्योंकि ये डिवाइड कर पा रही हैं, इस समय क्योंकि ये डिवाइड कर भी रही हैं, तो इनको हम क्या बोलेंगे, सेकेंडरी मेरिस्टेम। क्योंकि अब दोबारा से डिवाइड कर पा रही हैं तो हम क्या बोल रहे हैं, इनको सेकेंडरी मेरिस्टेम बोल रहे हैं। बताओ बेटा समझ में आया क्या? परमानेंट सेल जो थी अब वो सेकेंडरी टिश्यू में, परमानेंट सेल जो थी अब वो सेकेंडरी नेचर को शो कर रही है। बताओ मेरे को समझ में आया क्या इतना? बस इतनी सी बात है। डिफरेंशिएशन मतलब एक आइडेंटिटी लूज ले लेना, फिर डी डिफरेंशिएशन का मतलब आइडेंटिटी को लूज कर देना, डी डिफरेंशिएट मतलब लूज आइडेंटिटी, और रीडिफरेंशिएट मतलब again getting new identity, again getting new identity, दोबारा से एक नई आइडेंटिटी को पकड़ लेना, गेट कर लेना, इसको अपन क्या बोल रहे हैं, रीडिफरेंशिएट करना। Is it clear? और इसी दोबारा से आइडेंटिटी को गेट करने से आप क्या देखोगे, सेकेंडरी मेरिस्टेम बन रही है। इसके आगे का और जो डेप्थ है वो फिर हम नेक्स्ट फर्दर जब क्लासरूम प्रोग्राम होंगे उस समय बात करेंगे, क्योंकि एग्जाम के लिहाज से इतना काफी है। हालांकि यहां पे डी डिफरेंशिएट री डिफरेंशिएट होने से यहां पे कई क्या देखोगे वेस्कुलर कैम्बियम क्रिएट होती है, सेकेंडरी मेरिस्टेम क्रिएट होती है, और इसमें भी कई सारे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट क्रिएट होते हैं, हालांकि उन पे नहीं जाएंगे। ये टर्मिनोलॉजी थी और यहां पे मैंने विद रेस्पेक्ट टू प्लांट आपको एक्सप्लेन किया कैसे कैसे क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं। मुझे बताओ क्या इतना क्लियर हुआ आप लोगों को, इतना पार्ट समझ में आ गया क्या सभी को? अब हम बात करेंगे ग्रोथ के रेस्पेक्ट में, ग्रोथ, डिफरेंशिएशन और फाइनली एक स्टेज आती है कॉल्ड सेनेसेंस, उसकी बात करेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं ग्रोथ डेवलपमेंट के ये पार्ट है।
अगर आपको डेवलपमेंट मेंशन करना है, प्लांट डेवलपमेंट मेंशन करना है, तो आप क्या बोलोगे कि उसमें ग्रोथ होगी, वो डिफरेंशिएट करेंगे और फाइनली वो सेनेसेंस को प्राप्त हो जाएंगे, बुढ़ापे की तरफ चली जाएंगे और बुढ़ापे में आके उनकी क्या होगी, उनकी मृत्यु होगी और सेनेसेंस के साथ फाइनली डेथ, राइट। ये वाले इवेंट आपको कुछ देखने को मिल जाएंगे। जैसे आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि स्टार्टिंग में क्या होता है भाई, एक सीड होता है। स्टार्टिंग में क्या होता है, एक सीड होता है। ये क्या है, सीड। सीड में क्या होगा, सीड में जर्मिनेशन स्टार्ट होता है। सर सीड में क्या स्टार्ट होता है, सीड में जर्मिनेशन। जब रेडिकल निकलेगा, प्लूम्यूल निकलेगा। क्या निकलता है यहाँ पे, रेडिकल और प्लूम्यूल निकलता है। यहाँ पे इससे फिर एक प्लांट क्रिएट हो जाएगा, यहाँ पे इससे एक प्लांट क्रिएट हो जाएगा। ये प्लांट क्या करेगा बेटा, ये प्लांट क्या करेगा, बड़ा होके पौधा बन जाएगा, राइट। ये इस तरीके से पौधे में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर इसी पौधे पे क्या लगेंगे, फूल लगेंगे। फूल लगने से इस पे भौरे आएंगे, फूल से फ्रूट बनेगा, फ्रूट फूल क्या बनेगा, फ्रूट बनेगा, और फ्रूट से सीड बनेंगे, राइट। फ्रूट में ही क्या लगेंगे, एक साइड में सीड लगेंगे, राइट। इसी फ्रूट में फ्रू, फ्रूट में क्या लगेंगे, एक साइड में सीड लगेंगे। और फिर धीरे धीरे क्या हो जाएगा, प्लांट ओल्ड हो जाएगा। प्लांट ओल्ड होने पे वो उसको हम क्या बोलेंगे, सेनेसेंस, सेनेसेंस होगी। और प्लांट होने के ओल्ड होने के बाद उसकी डेथ हो जाएगी। एक टाइम के बाद प्लांट की डेथ भी हो जाती है, राइट right. ऐसा नहीं है कि हर प्लांट में मतलब कंटिन्यूस ग्रोथ होती रहती है। इसका बेस्ट एग्जांपल है गेहूं ले लो। गेहूं का पौधा क्या हमेशा जीवित रहता है, क्या हमेशा ग्रोथ करता रहता है? नहीं भाई, हर प्लांट में आप क्या देखोगे इसकी एक एज भी होती है, तो वो फिर मृत्यु को प्राप्त हो जाता है, राइट। तो उसमें क्या देखोगे, आफ्टर पीरियड ऑफ टाइम उसमें क्या होगी, डेथ देखने को मिलेगी। सेम कंडीशन आपको सेल लेवल पे भी देखने को मिल जाएगी। एक सेल है, राइट। सेल क्या करेगी, इलोंगेशन फेज में आएगी, इलोंगेट करेगी, साइज को बड़ा करेगी, बड़ा अगर इलोंगेशन होगा, इलोंगेशन प्लांट की रेस्पेक्ट में बात कर रहा हूं, इलोंगेशन के बाद वो एक बार को परमानेंट कंडीशन में चली जाएगी। इलोंगेशन करने के बाद वो एक टाइम पे क्या चली जाएगी, वही सेल किसमें आ जाएगी, परमानेंट में आ जाएगी। अब ये क्या होगी, परमानेंट सेल। ये कैसी सेल होगी, परमानेंट सेल। अच्छा, परमानेंट सेल आप क्या देखोगे कि परमानेंट सेल फिर बाद में सेनेसेंस की तरफ चली जाती है, सेनेसेंस की तरफ चली जाती है। अच्छा, परमानेंट सेल दोबारा से डिवीजन में भी जा सकती है, दोबारा से डिवीजन में भी जा सकती है, राइट। दोबारा से वो क्या करेगी, सेकंड डिफरेंशिएशन करके सेल डिवीजन में दोबारा से जा सकती है। सेल डिवीजन में दोबारा जाएगी तो फिर से बेबी सेल बनाएगी, बेबी सेल बना के फिर वो एलोंगेशन करेंगी और फाइनली वो सेल भी क्या यहाँ जाती है, सेनेसेंस की कंडीशन में चली जाती है। और सेनेसेंस के बाद उसमें भी क्या रिपोर्ट होगी, डेथ ही रिपोर्ट होती है। आया समझ में? तो ये सेल लेवल पे भी होता है, सेल लेवल पे ही के साथ साथ आप इसको प्लांट में भी देख सकते हो। Is it clear? Plant में भी ये कंडीशन आपको इजीली ऑब्जर्वेबल दिखेंगी। आपको एनसीईआरटी में एक डायग्राम दिया हुआ है कुछ इस तरीके का। यहाँ पे देखो कंडीशन क्या हो रही है कि मेरिस्टेमेटिक सेल है, मेरिस्टेमेटिक सेल बच्चा बच्चा जानता है कैसी सेल है, डिवीजन सेल है, डिवाइडिंग सेल है। तो ये क्या करेगी, डिवाइड करेंगी, और डिवाइड करने पे ये मेरिस्टेमेटिक सेल क्या करेंगी, प्लाज्मेटिक ग्रोथ होगी। यहाँ पे ग्रोथ होने के बाद खूब सारी सेल बन जाएंगी। वो सेल फिर से दोबारा से सेल डिवीजन कर सकती है, वो सेल क्या कर सकती है, दोबारा से डिवीजन कर सकती है। अब इनमें क्या होगा, इन्हीं पर्टिकुलर सेल में, इस पर्टिकुलर सेल में क्या होगा, इलोंगेशन होगा, एक्सपेंशन होगा। इसमें क्या होगा, इलोंगेशन होगा, अब एक्सपेंशन होगा। फिर ये जब डिफरेंशिएट करेंगी तो डिफरेंशिएशन के बाद मैचुरेशन के साथ बाद मैच्योर सेल और परमानेंट सेल बन जाएंगे। ये क्या बन जाएंगी, परमानेंट सेल बन जाएंगी। परमानेंट सेल में क्या होगा, फिर एक बार को सेनेसेंस आएगा और सेनेसेंस के बाद वो डेथ को प्राप्त हो जाएगी। आया समझ में? यही क्या है, sequence of development process in plant. Plant में ये सीक्वेंशियल डेवलपमेंट की प्रोसेस, प्रोसेस है। मैंने आपको तो डायग्रामेट के साथ बता दिया है। Is it clear? तो ये प्रोसेस हमने देखी कि प्लांट में जो डेवलपमेंट की प्रोसेस काम करती है वो कैसे काम कर रही है, प्लांट में जो डेवलपमेंट प्रोसेस है वो कैसे काम करती है। मैंने आपको with image and with NCERT part आपको एक्सप्लेन कर दिया है। क्लियर है इतना? आगे बढ़ते हैं आगे की ओर, आगे समझते हैं नेक्स्ट पार्ट को, प्लास्टिसिटी। अगला क्या पार्ट है अपने पास, प्लास्टिसिटी। तो प्लास्टिसिटी का मीनिंग क्या निकल के आता है पहले तो ये समझ लेते हैं। What is meaning of plasticity. तो ध्यान से देखो और समझो कि प्लास्टिसिटी क्या है। जब प्लांट शो करे डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल कंडीशन को, वेरिएबल मॉर्फोलॉजी को with development and with environment, right. जब प्लांट क्या शो करें, वेरिएबल या फिर डिफरेंट मॉर्फोलॉजिकल बिहेवियर शो करें, when plant show variable और different morphological behavior with respect to, with respect to development, with respect to development and environment, उसको हम क्या बोलेंगे, नोन एज प्लास्टिसिटी। उसी को हम क्या बोलते हैं, प्लास्टिसिटी बोलते हैं। मतलब जब प्लांट वेरिएबल या फिर डिफरेंट मॉर्फोलॉजिकल बिहेवियर को शो करें with respect to development and with respect to environment, तो यहाँ पे दो वर्ड यूज हुए हैं कि एक डेवलपमेंट के रेस्पेक्ट में भी आपको प्लास्टिसिटी शो की जा सकती है, एक एनवायरनमेंट के रेस्पेक्ट में भी प्लास्टिसिटी हो सकती है। क्लियर है? दो चीजें तो यहाँ पे क्लियर हो चुकी हैं, राइट। तो देखो इसके एग्जाम्पल आप समझो। एग्जाम्पल में एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है, that is called etiolation. Etiolation, etiolation में आप क्या देखते हो कि जब यहां पे आप क्या देखोगे कि यहां पे अगर लाइट नहीं होगी तो वो ग्रीन पार्ट शो नहीं करेगा। जैसे मान लो ये चना है, राइट, यहां पे ये इसमें इस तरीके का माइक्रोपाइल एंड होता है। यहां से आप क्या देखते हो कि इसमें, इसमें ही आप क्या देखते हो, इसमें आप क्या देखते हो, कंडीशन क्या देखोगे कि इसमें से क्या होगा कि इसमें से यहाँ पे ये निकलेगा इस तरीके से, राइट। और अगर आप इसको लाइट नहीं दोगे तो ये कैसा रह जाएगा, व्हाइट रह जाएगा। जब लाइट नहीं है, नो लाइट, जब लाइट नहीं होगी तो लाइट की ग्रोथ में आप देखते हो उसमें से जो निकल रहा है वो जो पर्टिकुलर पिम्यूल जो निकल रहा है वो कैसा है, वो कैसा होगा, वो वाइट ही रहेगा, वाइट कलर का दिखेगा। अगर वही कंडीशन आपने, अगर ये कंडीशन आपने, अगर ये कंडीशन आपने लाइट दे दी इसको, अगर आपने ये कंडीशन इस पर्टिकुलर कंडीशन में आपने इसको लाइट दे दी तो ये कैसा हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा हल्का सा। ये कैसा हो जाएगा, जब लाइट होगी तो ये ग्रीन हो जाएगा। इसी को अपन क्या बोल रहे हैं, प्लास्टिसिटी बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं बेटा, इसी को प्लास्टिसिटी बोल रहे हैं कि जब आपने, जब आपने लाइट नहीं दी तो कंडीशन ये है, और जब आपने इसको लाइट दे दी तो कंडीशन ये है। बोलो बेटा समझ में आया क्या, आ गया क्या समझ में? ये आपको इटुलेशन की कंडीशन है। जब लाइट नहीं है तो देखो व्हाइट कंडीशन है। इन एब्सेंस ऑफ लाइट यहां पे आप क्या देखते हो, क्लोरोप्लास्ट डेवलप नहीं हो पाते, राइट। सीडलिंग जो है इसमें हो क्या रहा है, when light absent no chloroplast development, chloroplast develop नहीं हो पाते, तो आप क्या देखोगे, तो कलर क्या रह जाता है, इसलिए कलर व्हाइट ही रह गया। और अगर लाइट आप दे दोगे तो आप क्या देखोगे, इसका कलर ग्रीन हो जाएगा, राइट। तो ये कहीं ना कहीं आपको इन्वायरमेंटल कंडीशन को ही शो कर रहा है कि देखो इन्वायरमेंट आपका चेंज हुआ तो देखो क्या कंडीशन दिख रही है, प्लास्टिसिटी दिख रही है। प्लास्टिसिटी मतलब डिफरेंट डिफरेंट मॉर्फोलॉजिकल बिहेवियर। एक मॉर्फोलॉजिकल बिहेवियर देखो व्हाइट कलर का है, एक क्या है, ग्रीन लाइट है, और दोनों किस पे डिपेंड कर रहा है, ये इन्वायरमेंट पे डिपेंड कर रहा है कि अगर लाइट दे दी तो कंडीशन अलग है, लाइट नहीं दी तो कंडीशन अलग है। एक और इसी का एग्जाम्पल है जिसको हम बोलते हैं हेट्रोफिली। वो क्या है, हेट्रोफिली, हेट्रो राइट, हेट्रोफिली वाली कंडीशन है, हेट्रोफिली। अब जरा हेट्रोफिली को समझ लो। हेट्रोफिली नाम से ही समझ में आ रहा है, डिफरेंट शेप ऑफ लीफ। ये हेट्रोफिली बोले तो डिफरेंट शेप ऑफ लीफ, ये क्या है, हेट्रोफिली बोले तो different different shape of leaf in same plant. एक ही प्लांट में, सेम प्लांट में, एक ही प्लांट में different different shape of leaf आपको देखने को मिल जाए तो आप इसी को क्या बोलोगे, हेट्रोफिली। अच्छा, हेट्रोफिली भी दो टाइप की है बेटा, हेट्रोफिली भी दो टाइप की है। एक कहलाती है डेवलपमेंटल, डेवलपमेंटल हेट्रोफिली। ये क्या है? डेवलपमेंटल हेट्रोफिली। डेवलपमेंटल हेट्रोफिली क्या कहता है कि जब डेवलपमेंट हो रहा है, जब वो प्लांट ग्रो कर रहा है, ग्रो की कंडीशन में आपको अलग-अलग उसके फेज देखने को मिलेंगे, राइट। ग्रोथ करते समय आपको अलग-अलग फेज देखने को मिलेंगे। एग्जाम्पल क्या है? Cotton, coriander and larkspur, right. Cotton, cotton, coriander, larkspur, right. Larkspur और कॉटन और को, इसमें कोरिएंडर में क्या देख रहे हो? अलग-अलग आपको डेवलपमेंटल हेट्रोफिली मिल रही है, मतलब डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग। ये देखो, ये वाली कंडीशन है, ये क्या है? डेवलपमेंटल हेट्रोफिली है। देखो जब ये जुबिनाइल था, जब ये बच्चा है तो अलग कंडीशन, अलग एडल्ट हुआ तो अलग कंडीशन है ना। वक्त के साथ साथ इसने अपनी रंगत बदल ली, राइट। तो इसी को आप क्या बोल रहे हो? डेवलपमेंटल हेट्रोफिली। ये क्या हो गया? डेवलपमेंटल हेट्रोफिली। एक आपका दूसरा कहलाता है एनवायरमेंटल हेट्रोफिली। ये क्या कहलाता है? Environmental, environmental heterophylly. Environmental heterophylly. Environmental heterophylly में आप क्या बोलोगे कि जब ये पानी में है तो अलग रंगत और जमीन पे है तो अलग रंगत। ये क्या देखोगे यहाँ पे, जब लैंड में है तो अलग रंगत और वाटर में है, एक्वेटिक कंडीशन है तो आपको अलग कंडीशन। और इसका बस एग्जांपल याद रखना है आपको, इसका एग्जांपल है बटरकप। बटरकप प्लांट जो है वो यहाँ पे कंडीशन ये शो कर रहा है। देखो ये आपकी एक्वेटिक वाली कंडीशन है, ये आपकी टेरेस्ट्रियल कंडीशन है। ये इसका एग्जाम्पल थोड़ा सा याद रखो, एंड दैट इज बटरकप। बताओ बेटा क्या ये समझ में आ गया? क्या क्या ये समझ में आया? Tell me, is it clear to all of you और नॉट? इतना क्लियर हुआ क्या आपको? प्लास्टिसिटी का मीनिंग क्लियर हुआ? Different shape according to condition आपको समझ में आया क्या? क्या मीनिंग है इसका? इसका मीनिंग समझ में आ गया क्या? ये आपने यहां पे दो टाइप की हेट्रोफिली की बात की, एक डेवलपमेंटल हेट्रोफिली है और दूसरी इन्वायरमेंटल है। ये कंडीशन एनवायरमेंटल हेट्रोफिली को शो कर रहा है। बताओ भाई इतना क्लियर हुआ क्या? Is it clear to all of you? Yes, very good. अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं factor affecting growth and development. वो फैक्टर जो ग्रोथ और डेवलपमेंट को अफेक्ट करते हैं। हालांकि ये बहुत डिटेल में हमको नहीं पढ़ना है, तो उससे हट गया है सिलेबस से, बट स्टिल हम इसके एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं, हेडिंग्स की तो बात कर ही सकते हैं। देखो यहाँ पे दो टाइप के फैक्टर होंगे, एक कहलाते हैं एक्सट्रिंसिक फैक्टर, एक्सट्रिंसिक फैक्टर मैं इनको बहुत डिटेल में लेके ही नहीं जाऊंगा, राइट। एक्सट्रिंसिक फैक्टर में आप बात करोगे वाटर की। ऑब्वियस सी बात है कि बॉडी का पूरा पार्ट आप क्या देखोगे, सेल का साइज ही इंक्रीज करता है, एलोंगेशन इंक्रीज करता है। इवन प्लांट में फ्लैसिड जो कंडीशन है that is because of water. अगर पानी कम हो जाएगा तो काम ही नहीं होगा, एंजाइम एक्टिविटी खत्म हो जाएगी, प्लांट में टर्जिडिटी होती है वो वाटर की वजह से है। बस आप इतना समझ लो। और दूसरा न्यूट्रिएंट, ये इंट्रिंसिक फैक्टर है भाई, ये देने ही पड़ेंगे उसके प्लांट के अंदर के। आप क्या देखोगे, ये न्यूट्रिएंट आते कहां आते हैं, सॉइल। अगर सॉइल आपकी इनरिच नहीं है तो प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। नेक्स्ट देखो लाइट, लाइट, लाइट भी एक फैक्टर है, लाइट सॉरी ये एक्सट्रिंसिक फैक्टर है, बाहर के फैक्टर है जो बाहर से हम देने पड़ते हैं हमको एक ऑप्टिमम कंडीशन में। लाइट के रेस्पेक्ट में बात करो तो फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस है, फ्लावरिंग की जो प्रोसेस है, वो लाइट पे ही डिपेंडेंट है। अगर लाइट नहीं दोगे तो काम होगा ही नहीं। दूसरा टेम्परेचर, टेम्परेचर भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जब आप टेम्परेचर पे बोलते हो कि एंजाइम की एक्टिविटी टेम्परेचर रेगुलेट होती है, टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है। प्लांट में कई सारी प्रोसेस होती है जैसे called transpiration pull, transpiration pull काम करता है, पानी नीचे से ऊपर चढ़ता है, तो ऑब्वियस सी बात है ये उस पर डिपेंड करेगा, टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा। ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी, ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन, आप देखते हो एरोबिक रेस्पिरेशन होता है ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है, एटीपी की सिंथेसिस होती है ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होती है, राइट। ग्रेविटी भी एक फैक्टर हो सकता है, ग्रेविटी, राइट, ग्रेविटी डिपेंडेंट कई सारे फिनोमिना होते हैं। तो ये आप क्या देख रहे हो कि प्लांट में जो ग्रोथ और डेवलपमेंट की बात हो रही है वो किसके पे, किस पे डिपेंड है। एक तो बेटो, बेटो यहाँ पे किस पे डिपेंड है, एक डिपेंड है एक्सट्रिंसिक फैक्टर पे, एक क्या है अपना एक्सट्रिंसिक फैक्टर, और दूसरा क्या है intrinsic factor. Yes, intrinsic factor में ही आपके हार्मोन भी आ जाते हैं। ये आपने क्या बात की, एक्सट्रिंसिक फैक्टर, इसको डिटेल में एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही समझ लो। दूसरे क्या है, intrinsic, intrinsic factor. Intrinsic factor में आप समझो यहां पे डिटेल में क्या हो रहा है। इंट्रिंसिक फैक्टर की बात करते हैं। इंट्रिंसिक फैक्टर में आप ध्यान से समझो, दो टाइप के फैक्टर मिलेंगे, इंट्रासेल्यूलर मिलेंगे और इंटरसेल्यूलर मिलेंगे। यहां पे भी दो फैक्टर मिलेंगे आपको, कौन कौन से, इंट्रासेल्यूलर, इंट्रासेल्यूलर, इंट्रासेल्यूलर फैक्टर होंगे और कुछ इंटरसेल्यूलर होंगे। इंटरसेल्यूलर, इंटरसेल्यूलर मतलब सेल के बीच में, इन बिटवीन सेल, सेल के बिटवीन, और इंट्रासेल्यूलर का मतलब इनसाइड सेल। तो इंट्रासेल्यूलर में आपके क्या आ जाएंगे, जेनेटिक फैक्टर आ जाएंगे। इंट्रासेल्यूलर में तो कौन से फैक्टर आ जाते हैं, जेनेटिक, जेनेटिक मतलब उसका जो डीएनए है, डीएनए रेगुलेट करेगा उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट कैसी होगी। तो ये तो एक फैक्टर हो गए कि जेनेटिक मतलब जेनेटिकली अगर वो ड्वार्फ प्लांट है तो ऑब्वियस सी बात है वो ड्वार्फ ही रह जाएगा। तो ये इंट्रिंसिक फैक्टर हो गए। एक क्या होते हैं, इंटरसेल्यूलर फैक्टर होंगे, सेल के बीच में जो फैक्टर काम करते हैं, और इन्हीं सेल के बीच में जो काम करते हैं वही क्या है, केमिकल्स हैं, वही क्या है, केमिकल फैक्टर हैं। और वो केमिकल फैक्टर और कोई नहीं, वही प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है। वो कौन है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, जिनको हम पीजीआर बोलते हैं। इन्हीं को हम और क्या बोलते हैं, फाइटो हार्मोन बोलते हैं। और क्या बोलते हैं, फाइटो हार्मोन बोलते हैं।
राइट। इन्हीं को हम और क्या बोल रहे हैं, फाइटो हार्मोन बोल रहे हैं, और इन्हीं को प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर बोल रहे हैं, प्लांट हार्मोन बोल रहे हैं। तो अब कहानी शुरू होगी यहां से प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर की। इस वाले पार्ट से भी आपको अक्सर रिपीटेडली खूब सारे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। सो ये हमने किसकी बात की, ये हमने बात की फैक्टर जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को अफेक्ट करते हैं। जरा सेट कर देते हैं पेज को। हम, हमने यहाँ पे किसकी बात की, उन फैक्टर की बात की जो प्लांट की ग्रोथ और डेवलपमेंट को अफेक्ट कर रहे हैं। तो वो हमने देखे दो तरीके के फैक्टर हैं। कौन कौन से भाई दो तरीके के फैक्टर है? एक तो हमारे एक्सट्रिंसिक फैक्टर है, एक हमारे एक्सट्रिंसिक फैक्टर है और दूसरे हमारे इंट्रिंसिक फैक्टर हैं। इंट्रिंसिक फैक्टर में इंट्रासेल्युलर फैक्टर भी है और इन, और इंटरसेल्युलर फैक्टर भी है। इंटरसेल्युलर फैक्टर एक्चुअली में हमारे प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है और इंट्रासेल्युलर फैक्टर में हमारा डीएनए आ जाता है, जेनेटिक मटेरियल आ जाता है। एक्सट्रिंसिक फैक्टर में आपने देखा यहाँ पे वाटर है, न्यूट्रिएंट है, लाइट है, टेम्परेचर है, ऑक्सीजन है और ग्रेविटी है। एन नंबर ऑफ यहाँ पे भी फैक्टर इन्वॉल्व है। अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के बारे में कि ये प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर क्या होते हैं। मुझे उम्मीद है यहां तक कि जितनी भी डिस्कशन रही है वो आप लोगों को एकदम क्लियर कट समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं आगे और समझेंगे प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के बारे में। पहले तो आप बताइए कौन कौन से प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर आपने पढ़ रखे हैं, आप कौन कौन से प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के बारे में जानते हैं, ठीक है, आप बताइए पहले। How many plant growth regulator you know about, आप कितने प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के बारे में जानते हैं? चलिए देखो यहां पे एक चीज समझ लो, मैंने ऑलरेडी क्लियर कट यहां पे समझाया भी हुआ है कि देखो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर क्या है, कहीं ना कहीं वो केमिकल है जो प्लांट की ग्रोथ को मेंटेन करेंगे। अच्छा, कुछ इसमें से ग्रोथ को मेंटेन करते हैं, रेगुलेट करते हैं। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, यहां पे प्लांट ग्रोथ प्रमोटर नहीं लिखा। रेगुलेटर का मतलब होता है आप उनकी ग्रोथ को बढ़ा भी सकते हो, कम भी कर सकते हो। तो ग्रोथ को प्रमोट करने वाले भी होंगे और ग्रोथ को इनहिबिट करने वाले भी होंगे। इसमें से ऑक्सिन की बात करो, जिबरेलिन की बात करो, साइटोकाइनिन की बात करो, ये तीनों के तीनों प्रमोटर होते हैं। इथाइलिन दोनों के बीच में भी आ सकता है कभी कभी, और इनहिबिटर के फॉर्म में एब्सिसिक एसिड तो बेस्ट नोन है ही, इसका नाम तो बदनाम है ही, है ना। ये वही मुन्नी है जो बदनाम हुई थी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के केस में प्लांट की ग्रोथ को कम करने के लिए। समझ रहे हो बात को, क्या कहना चाह रहा हूं, राइट। तो ये क्या है, ये वो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर हैं जो प्लांट की ग्रोथ को बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। एग्जाम्पल के फॉर्म में आपने क्या देखा, ऑक्सिन है, जिब्रेलिन है, साइटोकाइनिन है, इथाइलिन है और आपके पास एबीए है, एब्सिसिक एसिड है, राइट। तो ये पांच अपने पास प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के मेंबर है। जैसा कि मैंने मेंशन किया कि ये प्लांट की ग्रोथ को प्रमोट भी कर सकते हैं और इनहिबिट भी कर सकते हैं, राइट। जबकि आप इथाइलिन की बात करो, मैं यहां पे स्पेसिफिकली लिख दे रहा हूं इथाइलिन, इथाइलिन प्लांट ग्रोथ प्रमोटर और प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर दोनों की तरह काम करता है। ये रेगुलेटर में प्लांट ग्रोथ, ये प्लांट की ग्रोथ प्रमोटर होते हैं और ये ग्रोथ इनहिबिटर होते हैं। तो जो इथाइलिन है वो प्लांट ग्रोथ प्रमोटर की तरह भी काम कर सकता है और इनहिबिटर की तरह भी काम कर सकता है, राइट। अब हम बात करते हैं ऑक्सिन के स्टार्टिंग पार्ट से, राइट। सबसे पहले हम बात करेंगे ऑक्सिन से। ऑक्सिन से प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे आज के सेशन में जो इन प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर को बताऊंगा, इनके फीचर के बारे में बात करूंगा मेनली, क्योंकि उसी पे डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं। मेनली जो क्वेश्चन आएंगे बेटा वो इनके फीचर के ऊपर आएंगे। तो मैं आपको की पॉइंट में एकदम क्रस्प फॉर्म, मैं बिल्कुल कहानी कथा बताऊंगा ही नहीं, राइट। मैं एकदम की पॉइंट बताऊंगा। ये ह्यूमन के यूरिन में आइडेंटिफाई हुआ था, राइट। कहां पे आइडेंटिफाई हुआ था? ये आइसोलेट या आइडेंटिफाई ना कह के इसको मेंशन कर सकते हैं, आइसोलेट किया गया था इसको ह्यूमन यूरिन में भी आइसोलेट किया गया था। इसको हम क्या बोलते हैं और रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, इसको हम कॉमनली कैसे मेंशन करते हैं, indole acetic acid, IAA, indole acetic acid. Indole indole ring आपको ट्रिप्टोफैन में मिलती है, तो आप बोल सकते हो कि ये ट्रिप्टोफैन ड्राइव भी है। ये क्या है, आप मेंशन कर सकते हो कि ये ट्रिप्टोफैन, ट्रिप्टोफैन, ट्रिप्टोफैन हमारा एक अमीनो एसिड है, ट्रिप्टोफैन डेरिवेटिव भी हो सकता है, ये ट्रिप्टोफैन ड्राइव स्ट्रक्चर भी हो सकता है, राइट। आप इसको मेंशन करोगे ये शूट की, और जनरली ये क्या करता है, जनरली ये क्या करता है, स्टेम और रूट की एपिक्स को बढ़ाने में मदद करता है, राइट। ये क्या करता है, increase shoot and root apex, ये शूट और रूट एपेक्स को बढ़ाने में मदद करता है। और आप इसके फीचर याद रखो, फीचर की पॉइंट में बता रहा हूं, उनको याद रख लो और बस इसके बारे में इतना ही बहुत है। ये क्या करता है, सेल इनलार्जमेंट करता है। ये क्या करता है, सेल इनलार्जमेंट करता है। ये क्या कर रहा है भाई, सेल को इनलार्ज करने में मदद करता है, राइट। सेल को इनलार्ज करने में मदद कर रहा है, सेल के साइज को बढ़ाने में मदद कर रहा है। ये एपिकल डोमिनेंसी प्रमोट करता है। क्या कर रहा है ये, एपिकल डोमिनेंसी। एपिकल डोमिनेंसी का मतलब समझ लो, एपिकल डोमिनेंसी का मतलब होता है कि ये जो प्लांट की मेन प्राइमरी जो बड है, प्राइमरी बड का ग्रोथ होना और जो साइंट की सेकेंडरी बड है इनकी ग्रोथ रुका रहना, इनकी ग्रोथ स्टॉप, और इस प्राइमरी वाले की, प्राइमरी बड की, प्राइमरी बड ग्रोथ हाई, इसकी ग्रोथ हाई रहना और इनकी ग्रोथ रुकी रहना, इसी को क्या बोलते हैं, एपिकल डोमिनेंसी। ये अपना अधिकार चलाता है, सिर्फ एपिकल वर्ड अपना अधिकार चलाएगी तो क्या कहलाएगा, एपिकल डोमिनेंसी। इसी को हम क्या बोल रहे हैं, एपिकल डोमिनेंसी बोल रहे हैं। आया समझ में, एपिकल डोमिनेंसी का मतलब क्या है, इसको कहते हैं अपन एपिकल डोमिनेंसी। ये सेल डिवीजन को भी प्रमोट करता है। किसको प्रमोट कर रहा है, सेल डिवीजन को। सेल डिवीजन की प्रोसेस को भी ये इंक्रीज कराता है। ये और साइटोकाइनिन सेल डिवीजन को प्रमोट करते हैं, राइट। ये क्या करता है, इंड्यूस करता है पार्थेनोकार्पी। और एक लास्ट पार्ट देख लो, ये क्या कर रहा है, इंड्यूस करता है पार्थेनोकार्पी को, इंड्यूस पार्थेनोकार्पी को ये प्रमोट कर रहा है, ठीक है। So this is about auxin. मैंने ऑक्सिन के रेस्पेक्ट में बात की, ओके, यहां पे ऑक्सिन की बात हो चुकी है, राइट। अब मैं जिब्रेलिन पे आ जाता हूं। जिब्रेलिन के रेस्पेक्ट में अब हम चीजें समझेंगे, right. Now we are going to discuss about gibberellin. Gibberellin के केस में भी हम क्या करेंगे, इनके की पॉइंट की बात कर लेते हैं। ये भी आप क्या देखोगे, प्लांट ग्रोथ प्रमोटर की तरह काम करता है और इसके अराउंड 100 आइसोफॉर्म आपको देखने को मिलेंगे। और मोस्ट कॉमन जो वन है इनमें से उसका नाम है जी ए थ्री, राइट। आप क्या देखोगे, ये भी प्लांट ग्रोथ प्रमोटर की तरह सामने आता है। इसके 100 आइसोफॉर्म है जिनको आप G A one gibberellic acid one, G A two, G A two and so on इसी तरीके से शो करते हो, राइट। और इसमें से मोस्ट कॉमन जो है, मोस्ट, मोस्ट कॉमन जो है वो है जी ए थ्री। इनमें से जो कॉमन है वो क्या है, जी ए थ्री इनमें सबसे कॉमन की कैटेगरी में आता है। अगर इसके फंक्शन की बात करें तो ये सेल इलोंगेशन करवाता है। क्या कराता है, सेल इलोंगेशन। फंक्शन समझ लो कि इसका फंक्शन, पहला प्राइमरी फंक्शन क्या है, सेल इलोंगेशन कराना। और क्या है, breaking of dormancy, break dormancy. Dormancy में क्या होता है कि सीड बहुत टाइम तक इनएक्टिव रहते हैं, इनएक्टिव मतलब उस समय वो ग्रोथ नहीं शो करते, सो सीड इनएक्टिव रहते हैं। डोरमेंसी को सीड इनएक्टिव बोलते हैं, बट ये उसको इनएक्टिव कंडीशन से एक्टिव में लेके आता है। ये उस इनएक्टिव सीड को क्या करता है, जीए क्या करता है, उसको इनएक्टिव से एक्टिव कर देता है। तो इसी को हम क्या बोल रहे हैं, ब्रेक करना। किसको ब्रेक करना, डोरमेंसी को ब्रेक करना। और अगर इसका अमाउंट ज्यादा हो जाए तो अर्ली मैच्योरिटी की कंडीशन भी देखने को मिलेगी। ये क्या करता है, अर्ली मैच्योरिटी भी क्रिएट करता है।
अर्ली मैच्योरिटी भी क्रिएट कराता है। ये क्या करा रहा है, अर्ली मैच्योरिटी भी प्रमोट कराता है। और फाइनली मैं इसी चीज को ऐसे भी मेंशन कर सकता हूं कि ये सीड जर्मिनेशन भी करवा रहा है। सीड जर्मिनेशन, ये क्या करा रहा है, सीड का जर्मिनेशन भी करवा रहा है। तो ये सारे के सारे आपने क्या देखे, जिब्रेलिक एसिड के रेस्पेक्ट में इंपॉर्टेंट फीचर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं साइटोकाइनिन की। साइटोकाइनिन की अगर मैं बात करूं तो ये बेसिक नेचर शो करेगा और इसके बहुत कॉमन कौन से एग्जांपल है, काइनेटिन और जिएटिन, राइट। और ये मेनली सिंथेसाइज कहां पे होता है, रूट में। तो साइटोकाइनिन की अगर मैं बात करूं तो मैंने क्या बताया, ये बेसिक नेचर शो कर रहा है, बेसिक नेचर शो कर रहा है इसके जिएटिन एंड काइनेटिन इसके एग्जाम्पल है। क्या एग्जाम्पल है, जिएटिन एंड काइनेटिन। और आप क्या मेंशन कर रहे हो, ये सिंथेसाइज कहां पे हो रहा है, सिंथेसाइज कहां पे हो रही है, इसकी रूट में सिंथेसिस हो रही है। जिस तरीके से आप ऑक्सिन की बात करें तो ऑक्सिन की सिंथेसिस कहां पे होती है, शूट में, शूट एपिकल मेरिस्टेम में इसकी सिंथेसिस होती है, राइट। इसकी सिंथेसिस कहां हो रही है, शूट एपिकल मेरिस्टेम में इसकी सिंथेसिस हो रही है। Is it clear? Next हमने क्या बात की कि साइटोकाइनिन में हमने बोला कि सिंथेसिस कहां पे हो रही है, shoot epi sorry root apical meristem में या रूट में। ये क्या करता है, सेल डिवीजन को प्रमोट कराता है और सेल डिफरेंशिएशन कराता है। क्या करा रहा है, Cell division and differentiation. Cell division और डिफरेंशिएशन की प्रोसेस को क्या कर रहा है, ये गवर्न कर रहा है। ये किसके लिए है, ये आप बोलोगे एसेंशियल है टिश्यू कल्चर में, एसेंशियल इन टिश्यू कल्चर। अच्छा एक चीज और समझ लो, यहां पे नोट ही कर लो चाहे तो, कि ऑक्सिन एंड साइटोकाइन का जो रेशियो है, साइटोकाइन का जो रेशियो है ये काम करता है किसमें, टिश्यू कल्चर में। अगर इनका रेशियो एक ऑर्डर में दिया जाता है तो आप इससे रूट भी बना सकते हो, इसी से शूट बना सकते हो। तो इन दोनों का आप क्या देखोगे, जो ऑर्डर है वो क्या करता है, वो आपका टिश्यू कल्चर में प्रमोट कराता है, राइट। ये क्या कर और किसमें मदद करता है, ओपरकल एपिकल डोमिनेंस, एपिकल डोमिनेंसी को भी हटाने में मदद करता है। अपन बोल सकते हैं ओवरकम एपिकल डोमिनेंसी। जो एपिकल डोमिनेंसी आपने अभी देखा ऑक्सिन की वजह से क्रिएट हो रही थी, ये उस एपिकल डोमिनेंसी को भी ओवरकम करने में मदद करता है। और ये न्यूट्रिएंट मेटाबॉलिज्म को या न्यूट्रिएंट की जो साइकिलिंग जो होती है या न्यूट्रिएंट की जो मेटाबॉलिज्म है उसको प्रमोट करता है। क्या करता है, प्रमोट न्यूट्रिएंट मेटाबॉलिज्म, न्यूट्रिएंट की मेटाबॉलिज्म को भी ये क्या कर रहा है भाई, प्रमोट करने में मदद कर रहा है। Is it clear? Next अपना आता है अब इसके बाद इथाइलिन। इथाइलिन कैसा प्लांट हार्मोन है? इथाइलिन को अपन मेंशन करते हैं, इथाइलिन एक गैसियस प्लांट हार्मोन है, वो गैसियस प्लांट हार्मोन की कैटेगरी में आता है। चलिए समझते हैं इथाइलिन के बारे में। ये हमने कुछ फीचर बात की साइटोकाइनिन के रेस्पेक्ट में। इथाइलिन की बात करें तो मैं मेंशन कर सकता हूं ये क्या एक गैसियस हार्मोन है जो क्या करता है, स्टिमुलेट करता है कई सारे ग्रोथ रिलेटेड फंक्शन को, प्रमोट भी करता है और इनहिबिट भी करता है, राइट। ये क्या है, एक पहली बात तो गैसियस प्लांट हार्मोन है, राइट। ये ग्रोथ प्रमोट भी कर सकता है और इनहिबिट भी कर सकता है, बट आप इसका मेजर रोल किसमें देखते हो, इनहिबिट में। इनहिबिट करने में मैंने मेंशन कर दिया ये चीज भी कि मेनली ये प्लांट की ग्रोथ को क्या करता है, इनहिबिट करता है। जैसे इनहिबिशन ऑफ इलोंगेशन, या फिर इलोंगेशन ना बोल के इसको बोलेंगे लॉन्गिट्यूडनल ग्रोथ, राइट। ये क्या करता है, इनहिबिट करता है, inhibition of longitudinal growth. Longitudinal जो ग्रोथ है उसको एक बार को इनहिबिट कर, कर रहा है। ये क्या कर रहा है, इनहिबिट कर रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर इसका देख लेते हैं। ये क्या करता है, फ्रूट राइपनिंग में मदद करता है। क्या करता है, फ्रूट राइपनिंग। और इससे एक और इंपॉर्टेंट रोल निकल के आता है जिसको हम क्या बोलते हैं, ट्रिपल रेस्पॉन्स। ये किसमें और इन्वॉल्व है, ट्रिपल रिस्पॉन्स में इन्वॉल्व है। ये क्या करता है, सेनेसेंस, सेनेसेंस को प्रमोट करता है। और क्या करता है ये, आप देखोगे एपिकल डोमिनेंसी को भी ये प्रमोट करता है। ये क्या करता है, एपिकल डोमिनेंसी को भी एक बार को प्रमोट करता है। या फिर आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, लीफ फॉलिंग वगैरह में भी ये इन्वॉल्व होता है। मेजर इंपॉर्टेंट जो है वो fruit ripening and triple response इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल में काउंट होते हैं, right. So this is about ethylene. Ethylene के रोल की बात हुई। आगे बढ़ते हैं और समझते हैं एब्सिसिक एसिड के बारे में। एब्सिसिक एसिड की बात करें तो इसको हम स्ट्रेस हार्मोन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्ट्रेस हार्मोन। ये क्या है भाई, स्ट्रेस हार्मोन की कैटेगरी में आता है। जब भी प्लांट को कोई प्रॉब्लम होगी, जैसे मान लो लाइट बहुत ज्यादा हो गई, पानी की कमी हो गई या पानी बहुत ज्यादा हो गया, उन सारी कंडीशन में ये क्या करेगा, प्रमोट करेगा वो अपने फंक्शन को। ये क्या करता है, बड, बड डोमिनेंसी भी लेके आता है। ये क्या करता है, बड डोमिनेंसी में भी इन्वॉल्व है। ये और किसमें इन्वॉल्व है, लीफ सेनेसेंस में, राइट। लीफ सेनेसेंस में लीफ की एजिंग को भी प्रमोट करता है और ये इंड्यूस और पार्थेनोकार्पिक फ्रूट को भी प्रमोट करता है। ये क्या करता है, इंड्यूस पार्थेनोकार्पिक, ये क्या कर रहा है, पार्थेनोकार्पी को भी प्रमोट कर रहा है। ये सीड डेवलपमेंट एंड मैचुरेशन में भी इन्वॉल्व है और सीड डॉर्मेंसी क्रिएट करता है वहां पे। सीड डॉर्मेंसी, सीड डॉर्मेंसी इसका इंपॉर्टेंट फीचर है, इंपॉर्टेंट रोल है जिसमें ये इन्वॉल्व है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखना, सीड डॉर्मेंसी। तो इस तरीके से हमने मेजर जितने भी हार्मोन है उनके रोल्स की बात की और यहां पे हमारा ये चैप्टर खत्म होगा, राइट। आप सभी का इतना जो प्यार मिल रहा है ना, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों, राइट, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि इतना सारा आप सपोर्ट कर रहे हो। चलो मैं एक बार इस चैप्टर को पूरे को एक बार रिवाइज और करा देता हूं। हमने स्टार्टिंग से जो चीज़ें पढ़ी, हमने स्टार्टिंग में देखा प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर चैप्टर में ग्रोथ क्या होता है, ग्रोथ समझा हमने। देन हमने देखा ग्रोथ मेरिस्टेमेटिक सेल की वजह से हो रहा है और मेरिस्टेमेटिक प्राइमरी सेकेंडरी हो सकती है या फिर on the basis of location अलग अलग टाइप की हो सकती है। हमने देखा प्लांट की ग्रोथ मेजरेबल है, मेजर कर सकते हैं। फिर हमने देखा प्लांट के ग्रोथ के फेज मेरिस्टेमेटिक एलोंगेशन और मैचुरेशन फेज आपको देखने को मिलेंगे। ग्रोथ रेट में हमने अर्थमेटिक और जियोमेट्रिक ग्रोथ रेट की बात की। देन हमने डिस्कशन किया एब्सोल्यूट ग्रोथ क्या होती है और रिलेटिव ग्रोथ क्या होती है। देन हमने देखा डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन और री डिफरेंशिएशन के इवेंट में क्या अंतर है और कैसे ये परफॉर्म होते हैं। देन हमने डिस्कशन किया ग्रोथ डेवलपमेंट एंड डेवलपमेंट के फिनोमेना को हमने देखा कि ग्रोथ, डिफरेंशिएशन और सेनेसेंस कैसे काम करता है। एनसीईआरटी में इसके बारे में डिटेल में दिया हुआ है। देन हमने प्लास्टिसिटी की बात की, यहाँ पे एटियोलेशन और हेट्रोफिली के रेस्पेक्ट में हमने से देखा, हमने हेट्रोफिली में भी डेवलपमेंटल और एनवायरमेंटल हेट्रोफिली की बात की। फिर हमने देखा कौन कौन से फैक्टर हैं जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को इफेक्ट करते हैं, तो एक्सट्रिंसिक फैक्टर, इंट्रिंसिक फैक्टर है। इंट्रिंसिक फैक्टर में जो इंटरसेल्यूलर फैक्टर है उनमें ही हमारे प्लांट हार्मोन आते हैं। प्लांट हार्मोन की कैटेगरी में हमने स्टार्ट किया ऑक्सिन से, इनको ऑक्सिन को समझा, हमने प्रमोटर की बात की और इनहिबिटर की बात की। सबसे पहले हमने ऑक्सिन को देखा, then gibberellin, then cytokinin, then ethylene and then abscisic acid. तो हमने यहाँ पे इन हार्मोन के बहुत डेप्थ में तो नहीं गए हैं बच्चों, हमने मगर उनके मैक्सिमम फीचर को समझ लिया है। ये आपका parivartan series का plant growth and regulation chapter खत्म होता है। यहाँ पे हम इसको कंप्लीट करते हैं। बच्चों इसके कुछ क्वेश्चंस लगाने की कोशिश करना। टेलीग्राम पे मैं इस पूरे पीडीएफ को अवेलेबल करा दूंगा। आपका कोई भी डाउट, कोई भी कमेंट है तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। मैं आपको एक होमवर्क जरूर देता हूं कि आज शाम को, आज शाम को इस पर्टिकुलर चैप्टर से मिनिमम मिनिमम 50 क्वेश्चन सॉल्व करना। मैं आपको चैलेंज देता हूं 200 क्वेश्चन का आपका, बट मिनिमम जो टास्क है वो 50 क्वेश्चन सॉल्व करने का है इस पर्टिकुलर चैप्टर से। 50 क्वेश्चन जो जो बच्चे कवर कर लेंगे वो कमेंट सेक्शन में मेंशन करेंगे। मैं पर्सनली आप सभी को रिप्लाई करूंगा और आप लोगों को बेस्ट ऑफ लक भी मेंशन करूंगा, जिससे आपकी जो स्टडी है और ज्यादा इमेंस होगी और ज्यादा बूस्टअप होगी। ठीक है, इस सेशन को यहां पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं अगले सेशन में। Bye bye, take care, thank you so much प्यारे बच्चों, बाय बाय।